हेलो गाइस, तो आज के वीडियो में हम पढ़ रहे हैं JB Gupta का सॉल्यूशन। ठीक है, हम करेंगे dc machine के क्वेश्चन नंबर 301 से लेके 330 तक। एंड देखो आज जो आपके क्वेश्चंस होंगे वो आपके speed control of DC motor से होंगे। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Which of the following DC motor has almost constant speed over their full load range. ठीक है, यानी किस मोटर की आपकी स्पीड कांस्टेंट रहती है। देखो ये आपकी होती है शंट मोटर की। क्लियर है? अब देखो कैसे होती है इसको भी एक बार मैं आपको बता ही देता हूँ। देखो ये आपकी कोई शंट मोटर है, ठीक है, इसमें आपका इनपुट वोल्टेज है वी, ये आपका है आर्मेचर रेजिस्टेंस आर ए, ठीक है, ये आपका है फील्ड का रेजिस्टेंस, शंट फील्ड बोल देते हैं, ठीक है, यहाँ पे ये हो जाएगा फील्ड करंट I F, ये आपका बैक ई एम एफ एंड यहाँ पे ये हमारा आर्मेचर करंट। अब देखो शंट मोटर में क्या रहता है, फ्लक्स आपका कांस्टेंट रहता है। देखो देखो ना तो आप इनपुट वोल्टेज को बदलते हो ना आप आर एस एच को बदल बदलते हो, ठीक है, यानी इस शंट रेजिस्टेंस को भी आप नहीं बदलते और वोल्टेज को भी नहीं बदलते, तो फील्ड करंट आपका बदलता नहीं, तो फ्लक्स आपका कांस्टेंट रहता है। सिंस फ्लक्स आपका कांस्टेंट है, ठीक है, तो देखो जो टॉर्क होता है, टॉर्क आप क्या लिखते हैं, फ्लक्स इंटू आर्मेचर करंट, ठीक है, बट सिंस फ्लक्स कांस्टेंट है तो ये आपका सिंपल आर्मेचर करंट पे ही प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। एंड आप देखो जो स्पीड होती है, ठीक है, टॉर्क तो देख लिया, स्पीड आपकी देखो प्रोपोर्शनल होती है बैक ई एम एफ, ठीक है, डिवाइडेड बाय आपका flux, but flux since constant है तो सिंपल ये आपका हो जाएगा सिंपल बैक ई एम एफ के प्रोपोर्शनल, ठीक है। अब देखो यहाँ से अगर मैं बैक ई एम एफ निकालता हूँ तो सिंपल यहाँ पे के वी एल लगा सकता हूँ, ठीक है, यहाँ से के वी एल से अगर देखो मैं बैक ई एम एफ निकालूंगा, ठीक है, तो बैक ई एम एफ मेरे को मिल जाएगा देखो सिंपल सप्लाई वोल्टेज, ठीक है, माइनस जो भी मेरा आर्मेचर रेजिस्टेंस के अक्रॉस ड्रॉप है। क्लियर है? तो यहाँ से मेरे को क्या मिल गया कि जो मेरी स्पीड है, ठीक है, speed is proportional to voltage minus मेरा आर्मेचर की वजह से जो ड्रॉप हुआ, ये चीज़ आपकी क्लियर है। यहाँ पे देखो आप अगर आर्मेचर करंट को बढ़ाते हो, ठीक है, तो आपका टॉर्क तो बढ़ रहा है, ठीक है, टॉर्क आपका इंक्रीज हो रहा है ना डायरेक्ट रिलेशन में, ठीक है। अब सेम अगर देखो आप स्पीड में रिलेट करते हो इसको, आर्मेचर करंट को आप बढ़ा रहे हो तो आपका सिंपली क्या बढ़ रहा है, ड्रॉप बढ़ रहा है, I A into R A, ये ड्रॉप आपका बढ़ रहा है, ठीक है। अगर ये ड्रॉप बढ़ेगा तो स्पीड आपकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। बट सिंस आपका ये ड्रॉप बहुत स्मॉल होता है, ठीक है, तो स्पीड भी आपकी बहुत कम रिड्यूस होती है, ठीक है, स्लाइटली रिड्यूस होती है, ठीक है, बहुत कम रिड्यूस होती है। तो देखो आपका ये जो पॉइंट है ये आपका नो लोड वाला पॉइंट हो गया, ठीक है, तो नो लोड पे जो भी मेरी स्पीड होगी ये मैं लिख लेता हूँ एन नॉट, ठीक है। देखो ये एक तरह से मेरी होगी रेटेड स्पीड, ठीक है, जो आप बेसिकली मशीन जब खरीद के लेके आते हो, ठीक है, मोटर आप खरीद के लेके आते हो तो उसकी नेम प्लेट पे आपकी जो स्पीड लिख रखी होती है वो आपकी उसको बोलते हो या तो रेटेड स्पीड या फिर उसको बोलेंगे बेस स्पीड। क्लियर है? तो देखो जैसे जैसे आपका लोड इंक्रीज होगा, ठीक है, लोड इंक्रीज होगा तो स्पीड आपकी धीरे धीरे कम होगी, ठीक है। तो ये जो आपकी देखो थोड़ी सी स्पीड आपकी कम हो गई ना, ठीक है, तो यहाँ पे ये कम किसकी वजह से हो रही है, ये इस ड्रॉप की वजह से हो रही है। क्लियर है? तो ये आपका क्या हो गया, सिंपल थोड़ी सी ड्रॉप हुई, तो ऑलमोस्ट आपकी स्पीड कॉन्स्टेंट ही रहती है, किसमें, शंट मोटर में, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर।
Which of the following DC motor will have highest percentage increase of input current for the same percentage increase in torque. ठीक है, तो ये क्वेश्चन एक 295 जैसा ही है। ठीक है, तो उसमें तो मैंने आपको ऐसे ही समझा दिया था। अब देखो थोड़ा मैं डिटेल में आपको समझाता हूँ। देखो दो मशीन लेके चलते हैं, देखो शंट एंड सीरीज। ठीक है, शंट एंड यहाँ पे आपके लेके चलते हैं सीरीज। अब देखो शंट मशीन में हमारा फ्लक्स रहता है कांस्टेंट, ठीक है, फ्लक्स कांस्टेंट, एंड सीरीज में हमारा फ्लक्स क्या रहता है, प्रोपोर्शनल रहता है आर्मेचर करंट के। ठीक है, अभी लीनियर मैग्नेटाइजेशन की बात करें, ठीक है, सेचुरेट नहीं हुआ, क्लियर है। तो यहाँ पे देखो जो शंट मशीन है, ठीक है, कोई भी मशीन बात करो, नॉर्मल जब आप टॉर्क का फॉर्मूला लिखते हो, torque is proportional to flux into armature current. ठीक है, बट सिंस फ्लक्स कांस्टेंट है तो टॉर्क आपका प्रोपोर्शनल हो गया सिंपल आर्मेचर करंट के। ठीक है, अब सेम अगर सीरीज मोटर में ये चीज़ देखते हैं तो देखो टॉर्क आपका है, torque is proportional to flux into armature current, but since series में फ्लक्स आर्मेचर करंट के प्रोपोर्शनल है, टॉर्क आपका हो जाएगा आर्मेचर करंट के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल। अब देखो इसी रिलेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हो, और ठीक है, आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि armature current is proportional to torque, तो ये हमारा हो गया इनपुट करंट एंड ये हमारा हो गया टॉर्क। ठीक है, शंट और सीरीज दोनों के लिए हमने रिलेशन देख लिया। अब देखो इसने बोला कि अगर सेम परसेंटेज टॉर्क इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, तो मान लेते हैं कि टेन परसेंट आपका टॉर्क इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, फिर अब चेक करते हैं इसमें आपका आर्मेचर करंट ज़्यादा इंक्रीज होगा। ठीक है, तो देखो टॉर्क टेन परसेंट इंक्रीज हो रहा है तो परसेंटेज इंक्रीज इन आपका आर्मेचर करंट फॉर्मूला क्या बन जाएगा, simple N minus one into hundred. ठीक है, मैं ऑलरेडी परसेंटेज वाला कॉन्सेप्ट आपको समझा चुका हूँ। एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो सिंपल वन प्लस प्लस क्यों आया, बिकॉज परसेंटेज इंक्रीज हो रहा है, परसेंटेज कितना टेन परसेंट यानी पॉइंट वन, तो ये हमें वैल्यू मिल गई वन पॉइंट वन। ठीक है, तो यहाँ से जो परसेंटेज इंक्रीज मिला हमें आर्मेचर करंट में, ठीक है, ये हमारा मिल गया टेन परसेंट। ठीक है, बेसिकली देख के भी बता सकते हो, दोनों एकदम डायरेक्ट रिलेशन में, तो जितना ये इंक्रीज होगा उतना ये इंक्रीज होगा। ठीक है, तो टेन परसेंट हमारा आर्मेचर करंट इंक्रीज हुआ जब टॉर्क को हमने टेन परसेंट इंक्रीज किया। तो सेम अगर यही देखो सीरीज में करते, यानी टॉर्क को अगर सीरीज में टेन परसेंट इंक्रीज करते हैं, ठीक है, देखो टेन परसेंट इंक्रीज करेंगे तो पहले एन की वैल्यू निकाल देते हैं, तो एन आपका हो जाएगा देखो वन प्लस पॉइंट वन, तो यानी कि वन पॉइंट वन। तो percentage increase in armature current क्या हो जाएगा, रूट एन माइनस वन। ठीक है, बिकॉज देखो ये रूट के प्रोपोर्शनल है, ठीक है, ये ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूँ, ठीक है, डिटेल में, इसलिए इसमें इतना डिटेल में नहीं जा रहा मैं। यहाँ पे देखो जो परसेंटेज आपका इंक्रीज मिलेगा आर्मेचर करंट में, ये आपका आ जाएगा फोर पॉइंट एट परसेंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आप टेन परसेंट टॉर्क को इंक्रीज करते हो तो आर्मेचर करंट या फिर बोल सकते हो इनपुट करंट टेन परसेंट बढ़ता है शंट में। ठीक है, सीरीज में जब टेन परसेंट बढ़ा रहे हो, सेम टॉर्क परसेंटेज है, ठीक है, टेन परसेंट बढ़ा रहे हो तो आर्मेचर करंट हमारा बढ़ता है फोर पॉइंट एट परसेंट। तो एक तरह से ये तो क्या हो गया आपका मिनिमम। ठीक है, जो क्वेश्चन नंबर टू नाइन्टी फाइव था उसमें मिनिमम के लिए पूछा था, ठीक है, ये आपका हो गया मैक्सिमम। इस क्वेश्चन में पूछा मैक्सिमम के लिए, यानी कि क्या बोला देखो, will have the highest percentage increase of input current और the same percentage increase in torque. तो क्या हो जाएगा सिंपल शंट मशीन या फिर शंट मोटर। ठीक है, बिकॉज शंट मोटर में आपका मैक्सिमम बोल सकते हो हाईएस्ट परसेंटेज इंक्रीज होता है इनपुट करंट में जब आप सेम अमाउंट ऑफ टॉर्क को इंक्रीज करते हो। Which of the following DC motor has least drop in speed from no load to rated full load. ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर 301 में मैंने आपको समझा दिया कौन सी होती है, शंट मोटर होती है। ठीक है, शंट मोटर विद इंटरपोल्स। और आपके इंटरपोल्स क्या होते हैं के बारे में आपको जानना है तो सिंपल क्वेश्चन नंबर 116 से लेके 150 वाली जो मेरी वीडियो है वो आप देख सकते हो। ठीक है, उसमें मैंने इंटरपोल्स और कंपनसेटिंग वाइंडिंग दोनों डिटेल में समझा रखी है। A DC motor is to drive a load which is almost nil for certain part of the load cycle and peak value for short duration, the most suitable DC motor is. देखो क्या बोल रहा है, आपकी कोई डीसी मोटर है, ठीक है, वो किसी एक लोड को ड्राइव कर रही है और वो लोड भी कैसा है, देखो कुछ पार्ट के लिए तो आपका जीरो हो जाता है वो लोड, ठीक है, एकदम से जीरो हो जाता है, और कुछ पार्ट के लिए आपका लोड पीक वैल्यू अचीव कर लेता है। ठीक है, तो इसके लिए सबसे बेस्ट मोटर कौन सी रहेगी ये पूछा है। तो देखो मैंने आपको बताया था जब भी आपके फ्लक्चुएटिंग लोड हो, ऑब्वियस बात है यहाँ पे ये फ्लक्चुएटिंग लोड है, बिकॉज एक टाइम देखो एकदम जीरो हो रहा है, एक टाइम एकदम पीक पे पहुंच रहा है, यानी पीक और आपका जो जीरो है उनके बीच में वेरी हो रहा है, यानी लोड फ्लक्चुएट हो रहा है। जब भी लोड में जब फ्लक्चुएशंस होते हैं तो हम हमेशा प्रीफर करते हैं क्यूमुलेटिव कंपाउंड मोटर को। क्लियर है चीज़ ये? अब देखो चलो चेक करते हैं कि सीरीज मोटर को प्रीफर करेंगे तो क्या होगा। ठीक है, देखो अगर सीरीज मोटर का आप यूज़ करोगे, ध्यान से समझना, देखो यहाँ पे इसने बोला कि कुछ पार्ट के लिए आपका लोड क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, नील मतलब जीरो। ठीक है, तो हमें पता है कि नो लोड पे आपकी जो सीरीज मोटर है वो बहुत हाई स्पीड होती है इसकी। सिंस देखो नो लोड पे आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है सीरीज मोटर में, तो ये आपका आर्मेचर को डैमेज कर सकता है, इस वजह से सीरीज मोटर को हम प्रीफर नहीं करते। ठीक है, शंट को प्रीफर क्यों नहीं करते, बिकॉज शंट आपकी प्रेफर होती है जहाँ पे हमें कांस्टेंट स्पीड चाहिए होती है, बट सिंस यहाँ पे लोड आपका वेरी हो रहा है नील, ठीक है, यानी नो लोड और आपका फुल लोड के बीच में, फुल लोड बोलते हो इसको पीक लोड को, ठीक है, पीक वैल्यू को, फुल लोड और आपका नो लोड के बीच में वेरी हो रहा है, तो कोई स्पीड आपकी कोई कांस्टेंट है नहीं। ठीक है, तो शंट मोटर वहाँ पे प्रीफर होगी नहीं। एंड देखो आपके डिफरेंशियल कंपाउंड में जो नेट फ्लक्स होगा, ठीक है, नेट फ्लक्स इक्वल्स टू जो भी आपका शंट फ्लक्स है माइनस जो भी आपका सीरीज फ्लक्स है। तो जब आपका पीक लोड होगा, ठीक है, इसमें जब आपका लोड अपने पीक वैल्यू पर होगा, तो पीक वैल्यू के ऊपर होने का मतलब क्या हुआ कि ये आर्मेचर करंट बहुत ज़्यादा लेगा। ठीक है, आर्मेचर करंट बहुत ज़्यादा लेगा, अगर आर्मेचर करंट बहुत ज़्यादा लेगा तो आपका जो फ्लक्स है, ठीक है, सीरीज फ्लक्स बोल सकते हो, क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा। अगर सीरीज फ्लक्स आपका बहुत ज़्यादा होगा तो आपका जो नेट फ्लक्स है ये आपका क्या होगा, बहुत कम होगा डिफरेंशियल कंपाउंड में। अगर नेट फ्लक्स आपका बहुत कम होगा तो स्पीड आपकी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, और बहुत ज़्यादा होगी, इसी को हम क्या बोलते हैं, रन अवे प्रॉब्लम। ठीक है, आपके डिफरेंशियल कंपाउंड में रन अवे प्रॉब्लम होती है, इसलिए इसको हम यूज़ नहीं करते। क्लियर है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सिंपल क्यूमुलेटिव कंपाउंड, यानी कि डी ऑप्शन आपका correct answer. On switching a DC motor to DC supply mains, it is found to rotate in direction opposite to that for which it is design, the DC motor is. ठीक है, यानी कौन सी डीसी मोटर होगी। देखो ये आपका सिंपल डायरेक्शन रिवर्सल टाइप का क्वेश्चन है। ठीक है, ये मैं आपको ऑलरेडी देखो बहुत बार समझा चुका हूँ। देखो आप क्वेश्चन नंबर 215, ठीक है, देन आपका 216, देन आपका 217, ठीक है, देन आपका 289।
then 292, ठीक है। इन सब क्वेश्चन में मैंने आपको जो डायरेक्शन और रिवर्सल है वो आपको डिटेल में समझा रखा है, ठीक है, आप वो देख सकते हो। तो आपकी मोटर होती है सिंपल डिफरेंशियल कंपाउंड होती है, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। For the same power output rating and full load speed the motor that will have poorest starting torque, ठीक है, तो ये भी मैं आपको बार बार बता चुका हूँ, ठीक है, और मैंने बताया भी था कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे कम आपका स्टार्टिंग टॉर्क किसका होता है, डिफरेंशियल कंपाउंड का, ठीक है, और आपका जीरो स्पीड रेगुलेशन किसका होता है, ये भी आपका डिफरेंशियल कंपाउंड का होता है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन मैं आपको समझा चुका हूँ ऑलरेडी। A motor use for punching machine is generally subjected to, ठीक है, पंचिंग मशीन मतलब जो बेसिकली ये होल्स वगैरह करने के लिए नहीं होती क्या, ठीक है, बेसिकली कोई मेटल है, उस मेटल में आपको होल करना है तो एकदम पंच करा जाता है उसके ऊपर, ठीक है, वो आपकी होती है पंचिंग मशीन टाइप में, आप गूगल कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका होता है इंटरमिटेंट लोड, एक तरह से फ्लक्चुएटिंग लोड बोल सकते हो। और continuously running rolling mills with intermittent loading the most suitable DC drive is, ठीक है, इंटरमिटेंट लोडिंग आ गया, इसका मतलब क्या हो गया, एक तरह से फ्लक्चुएटिंग लोड है, और फ्लक्चुएटिंग लोड के लिए मैंने आपको बता रखा है डीसी क्यूमुलेटिवली कंपाउंड मोटर हम यूज़ करते हैं, ठीक है, तो डी ऑप्शन आपका correct answer. Consider the following statement, PMDC motor using cassette tape recorder. अब देखो जब आप पीएमडीसी मोटर यूज़ करते हो कहाँ पे, कैसेट टेप रिकॉर्डर, ठीक है, जो कैसेट होती है आपकी उसमें जो कैसेट टेप रिकॉर्डर है, जो कैसेट आप रिकॉर्ड करते हो, ठीक है, उसमें पीएमडीसी मोटर यूज़ करते हैं, उसके बारे में पूछा है। तो देखो पहले तो आपका होता था उसमें मैकेनिकल स्पीड गवर्नर, ठीक है, उसके बाद आपका ऑटोमेटिक स्पीड गवर्नर आने लग गया, ठीक है, तो ये आपका सही है। एंड उसमें देखो कोई ब्रशेस नहीं होते, ठीक है, पीएमडीसी जो मोटर यूज़ करते हैं उसमें ब्रश नहीं होते, तो थर्ड आपका सही है, ठीक है। एंड आपका देखो इसका मुझे एक्चुअली में कोई आइडिया नहीं है, ठीक है, बिकॉज मैंने कोई खोल के तो देखी है नहीं, ठीक है। इसमें इसका आंसर दे रखा है magnet on rotor and armature on the stator, ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग इसका answer two three five, two three five यानी कि सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। Speed of a DC motor depend upon, यानी आपकी जो डीसी मोटर होती है उसकी स्पीड किस पे डिपेंड करती है ये पूछा है, ठीक है। देखो आप नॉर्मली जो स्पीड का फॉर्मूला लिखते हो ये आपका होता है, देखो स्पीड इज प्रोपोर्शनल टू आपका बैक ईएमएफ, ठीक है, अपॉन आपका जो भी फ्लक्स है। बैक ईएमएफ आपका क्या होता है, जो भी आपका अप्लाइड वोल्टेज है, ठीक है, अप्लाइड वोल्टेज माइनस आपका जो भी आर्मेचर रेजिस्टेंस की वजह से जो ड्रॉप हुआ I A into R A divided by आपका फ्लक्स। अब देखो कैसे कैसे आप स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है, सिंपल जितने भी आपके जो मेथड बने ना वो इसी फॉर्मूले से बने। तो देखो पहला मैं दिखता हूँ आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल, ठीक है। देखो इस मेथड में हम क्या करते हैं, जो आपका आर्मेचर होता है उसके साथ सीरीज में एक सिंपल रियोस्टेट लगा देते हैं, ठीक है, यानी वेरिएबल एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देते हैं जिससे हम इस ड्रॉप को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, I A into R A drop को कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ से देखो सिंपल मैं कैसे बता सकता हूँ आपको, देखो ये आप ऐसे देखो आई ए, ठीक है, और आपका देखो आर ए तो है ये पहले से रेजिस्टेंस, इसमें हम क्या करते हैं एक वेरिएबल रेजिस्टेंस और ऐड कर देते हैं, ठीक है, ये आर आर आपका वेरिएबल है, तो यहाँ से ये क्या हो एक तरह से ये ड्रॉप आपका बढ़ गया, ठीक है, ये ड्रॉप हम बेसिकली इंक्रीज करते हैं आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल में, ठीक है। अगर देखो ये नेगेटिव वाला पोर्शन इंक्रीज होगा तो स्पीड आपकी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। तो स्पीड बेसिकली क्या होगी इस केस में, यानी इस मेथड से आप क्या करोगे, स्पीड को कम करोगे, ठीक है, यानी कि ये मेथड आपका यूज होता है, ठीक है, स्पीड को कंट्रोल करना कहाँ पे, बिलो रेटेड स्पीड।
या फिर इसी को हम बेस स्पीड भी बोलते हैं, ठीक है ना। बेस स्पीड मतलब देखो आप कोई मशीन, कोई मोटर आप खरीद के लेके आए मार्केट से, उसकी नेम प्लेट पे जो स्पीड लिखी हुई होती है ना, वो आपकी होती है बेस स्पीड, ठीक है। तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया कि आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल जो मेथड है ये आपका स्पीड कौन सी कंट्रोल करेगा, ये बिलो बेस स्पीड कंट्रोल करेगा। अब देखो दूसरा मेथड आप सिंपल क्या लिख सकते हो, देखो आर्मेचर से तो हमने चलो कंट्रोल कर दिया, अब आप पे देखो फ्लक्स भी तो है, ठीक है। तो दूसरा मेथड आपका हो जाएगा फील्ड फ्लक्स कंट्रोल। देखो इस मेथड में हम क्या करते हैं, फील्ड रेजिस्टेंस को, ठीक है, पैसे पहले देखो आपका अगर फील्ड रेजिस्टेंस आर एफ है, ठीक है, तो उसमें हम बेसिकली एक और रेजिस्टेंस या फिर बोल सकते हो वेरिएबल रेजिस्टेंस हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। यानी फील्ड रेजिस्टेंस को हम क्या करते हैं, बेसिकली इंक्रीज करेंगे, ठीक है। तो अगर आपका फील्ड रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो इससे क्या होगा, आपका जो फील्ड करंट है, ठीक है, फील्ड करंट आपका डिक्रीज होगा, ठीक है। और फील्ड करंट अगर आपका डिक्रीज होगा तो सिंपल आप अगर सेचुरेशन को नेग्लेक्ट कर रहे हो तो फ्लक्स आपका फील्ड करंट के प्रोपोर्शनल हो गया, तो फील्ड करंट अगर कम हो गया तो फ्लक्स भी आपका कम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस फॉर्मूले में देख सकते हो फ्लक्स अगर कम होता है तो स्पीड आपकी बढ़ती है, यानी स्पीड आपकी बढ़ेगी। तो ये जो फील्ड फ्लक्स कंट्रोल मेथड है, ठीक है, ये किस लिए यूज होगा, सिंपल ये आपका यूज होगा स्पीड को कंट्रोल करना, वो भी कहा अबव रेटेड स्पीड। थर्ड देखो आपका जो लास्ट है, ठीक है, बिकॉज देखो यहाँ पे तीन पैरामीटर है, अप्लाइड वोल्टेज, ठीक है, आर्मेचर रेजिस्टेंस ड्रॉप और फ्लक्स, तो तीन मेथड, इसीलिए तो तीन मेथड है हमारे, ठीक है। तो दो मेथड हो गए, तीसरा मेथड क्या हो जाएगा, सिंपल सप्लाई वोल्टेज, या फिर सिंपल इसको बोलते हैं वोल्टेज कंट्रोल भी बोल सकते हो, ठीक है। तो इसमें आप सिंपल क्या कर दोगे, देखो अब speed is proportional to simply voltage, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो वोल्टेज के प्रोपोर्शनल है, अप्लाइड वोल्टेज को बढ़ाते हो तो आपकी स्पीड भी इंक्रीज होगी ना, क्लियर है चीज़ ये। तो यहाँ से ये वोल्टेज से भी आप स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। टोटल ये तीन मेथड है। तो देखो इसमें बोला है स्पीड किस किस से कंट्रोल कर सकते हो, फ्लक्स पर पोल ऑब्वियसली बातें कर सकते हो, आर्मेचर वोल्टेज, ठीक है, टू द आर्मेचर ये भी कर सकते हो, voltage drop in the armature circuit ये भी कर सकते हो, ठीक है। यानी क्या हो जाएगा, all of the above. The speed of a DC shunt motor may be varied by varying, ठीक है। तो अभी देखा फील्ड करंट को वेरी करके कंट्रोल कर सकते हो, सप्लाई वोल्टेज को, आर्मेचर सर्किट को। आर्मेचर सर्किट मतलब ये आर्मेचर रेजिस्टेंस की बात होती है, ठीक है ना यहाँ पे। तो ये ऑप्शन आपका correct answer. Consider the following statement, the speed of a DC motor can be controlled by the variation of armature voltage को वेरी करके कर सकते हो, फील्ड करंट को वेरी करके कर सकते हो, आर्मेचर रेजिस्टेंस के आर्मेचर सर्किट के रेजिस्टेंस को कंट्रोल करके भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ब्रश शिफ्ट का आपका कोई लेना देना होता नहीं। फर्स्ट सेकंड थर्ड करेक्ट है, यानी ये ऑप्शन आपका correct answer. The field flux method of speed control of a DC shunt motor is generally used for which one of the following, यानी इनमें से किस के लिए आपका field flux control method use होगा ये पूछा है, ठीक है। तो दो मेथड आपके जो मेन है आपके, देखो फील्ड फ्लक्स और आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल मेथड, ठीक है। इन पे आपको पूछा जाता है कि कहाँ का ये यूज होता है, क्लियर है। देखो मैं सिंपल आपको एक प्लॉट करवा देता हूँ। देखो ये आपका हो गया पावर के पी एंड आपका ये हो गया टॉर्क टी, ठीक है। यहाँ पे आपका सिंपल मेथड हो गए, ठीक है। तो देखो पहला मेथड आपका क्या है, फील्ड फ्लक्स कंट्रोल, ठीक है। देखना है आपका आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल, तो ये आपका हो गया देखो आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल, ठीक है। ये जो यहाँ तक, ठीक है, इस पॉइंट तक हमारा आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल एंड ये आपका हो गया फील्ड फ्लक्स कंट्रोल।
अब देखो इसमें क्या रहता है सिंपल, ठीक है, आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल में, ठीक है, आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल में आपका टॉर्क होता है कांस्टेंट, ठीक है। तो ये मैं जो लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ ये मेरे टॉर्क की है, ठीक है, torque constant, but field flux में टॉर्क आपका कांस्टेंट नहीं होता, तो ये आपका टॉर्क हो गया वेरिएबल, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ, देखो टॉर्क आपका कांस्टेंट, ठीक है, आपको ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाएंगे एग्जाम में, ठीक है। टॉर्क आपका कांस्टेंट किस में रहता है, टॉर्क आपका वेरिएबल किस में रहता है, ठीक है, ये आपको पूछा जाता है। तो देखो फील्ड फ्लक्स मेथड आप अगर यूज़ करते हो स्पीड कंट्रोल के लिए तो उसमें टॉर्क आपका होगा वेरिएबल, आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल करते हो तो उसमें आपका टॉर्क होगा कांस्टेंट। ये चीज़ आपकी क्लियर है, ठीक है। अब देखो जो दूसरा है, ठीक है, टॉर्क का तो हमने देख लिया, अब पावर का भी देख लो। देखो पावर आपका कुछ इस टाइप में रहता है, ठीक है, ये आपका पावर वाले के लिए हो गई, ठीक है। तो देखो फील्ड फ्लक्स कंट्रोल में आपकी पावर तो क्या कांस्टेंट है, ठीक है, वेरी नहीं हो रही ना, पावर आपकी हो गई constant, but armature resistance control में आपकी पावर क्या है, वेरिएबल है, यानी चेंज हो रही है ना, ठीक है। आर्मेचर में आपकी पावर है वो वेरिएबल है, क्लियर है। तो इसने बोला था फील्ड फ्लक्स कंट्रोल मेथड बोला ना, तो फील्ड फ्लक्स कंट्रोल मेथड, अब देखो यहाँ पे मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, फील्ड फ्लक्स ये आपका होता है अबव बेस स्पीड या फिर अबव रेटेड स्पीड, एंड ये आपका होता है आर्मेचर रेजिस्टेंस बिलो आपके रेटेड स्पीड। अब सिंस फील्ड फ्लक्स है तो फील्ड फ्लक्स में आपका होगा अबव बेस स्पीड, ठीक है। तो अबव बेस स्पीड एक ये रहा, एक ये रहा, ठीक है। तो ये दो तो आपके गलत हो गए, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो फील्ड फ्लक्स में हमने देखा पावर क्या रहती है, कांस्टेंट। पावर का मतलब क्या होता है, हॉर्स पावर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, constant HP drive above the base speed, ठीक है। बिकॉज यहाँ पे क्या है देखो कांस्टेंट टॉर्क ड्राइव है, कांस्टेंट टॉर्क ड्राइव किसमें होती है आपकी, आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल में होती है, क्लियर है। तो आपका फील्ड फ्लक्स पूछा था, तो आपका B D option correct answer. Following controls are consider for DC motor, यानी इनमें से कौन सा कंट्रोल कंसिडर किया जाता है आपके डीसी मोटर के लिए, ठीक है। तो आप कौन सा हो जाएगा, flux control and supply voltage control. Armature resistance control को क्यों प्रीफर नहीं करते, बिकॉज देखो इसमें आपके लॉसेस बहुत होते हैं, ठीक है। बिकॉज देखो आप आर्मेचर में अगर रेजिस्टेंस बढ़ा रहे हो तो आई स्क्वायर आर लॉस होंगे, जिसकी वजह से देखो आपका आर्मेचर गर्म भी होगा, ठीक है, हीटअप भी होगा ना, तो वो हीटअप होगा तो उस हीट को डेसिपेट करने के लिए अलग से आपको क्या करना पड़ेगा, एक कंट्रोलर और लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो महंगा पड़ जाता है पूरा आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोलर में, क्लियर है। तो आपका बेस्ट कौन सा रहता है, कंट्रोल फ्लक्स, या तो फ्लक्स को कंट्रोल करके स्पीड कंट्रोल करो या फिर सप्लाई वोल्टेज को कंट्रोल करके स्पीड कंट्रोल करो, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड आपका, यानी सी ऑप्शन आपका correct answer. The resistance of a field regulator of DC shunt motor is of order of, यानी देखो जो फील्ड रेगुलेटर होता है, जैसे देखो ये आपका कोई रेजिस्टेंस है, अब इसको आप वेरी कर सकते हो, ठीक है, यानी इसकी वैल्यू आप चेंज कर सकते हो, तो ये आपका हो गया एक तरह से रेगुलेटर, ठीक है। ये आपकी हो गई शंट मोटर में आपकी वाइंडिंग यानी फील्ड वाइंडिंग, ठीक है। तो ये आपकी कोई हो गई DC shunt motor with field regulator, ठीक है। ये आपका क्या है, रेगुलेटर, यानी इसकी वैल्यू आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो सिंस ये आपका देखो पैरेलल में कनेक्ट होता है तो इसकी वैल्यू हम ज़्यादा से ज़्यादा रखते हैं, ठीक है। तो आपका A option correct answer. DC shunt motor is fitted with field regulator for speed control और कांस्टेंट load torque the speed will be minimum for the regulator resistance to be. यानी कि देखो इस रेजिस्टेंस आर की वैल्यू क्या रखे कि आपकी स्पीड क्या हो, मिनिमम हो। तो देखो स्पीड जो आपकी होती है ये आपकी प्रोपोर्शनल रहती है देखो back E M F E B, ठीक है, डिवाइडेड बाय आपका फ्लक्स। तो देखो इस केस में अगर मैं यहाँ पे ये फील्ड करंट होगा मेरा, ठीक है, आई एफ, क्लियर है। अब क्वेश्चन में इसने मेंशन किया कि स्पीड मेरे को क्या चाहिए, मिनिमम होनी चाहिए ना स्पीड। स्पीड मिनिमम कब होगी, जब मेरा फ्लक्स मैक्सिमम होगा, ठीक है, देख के बता सकते हो फ्लक्स मेरा मैक्सिमम होगा। तो अब देखो अगर मैं फील्ड करंट निकालता हूँ, ठीक है, मैंने साइड में देखो बना रखी है DC shunt motor with field regulator, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं फील्ड करंट की वैल्यू लिखता हूँ तो मेरा जो भी अप्लाइड वोल्टेज है वी, ठीक है, डिवाइडेड बाय जो भी मेरा आर प्लस आर एफ, ठीक है, यही होगा। तो देखो अगर मैं यहाँ पे ये जो वैल्यू है आर प्लस आर एफ, ठीक है, आर प्लस आर एफ, ये वैल्यू अगर मैं देखो डिक्रीज़ करना चाहता हूँ तो मैं क्या करता हूँ, ये जो फील्ड रेगुलेटर है ये सिंस वेरिएबल रेजिस्टेंस है तो इसको मैं ज़ीरो रखता हूँ, ठीक है। तो इसको ज़ीरो रखा, इसका मतलब क्या किया, मैंने इस वैल्यू को डिक्रीज़ की है, ठीक है, इसको मैंने डिक्रीज़ किया। तो इसको अगर डिक्रीज़ करता हूँ तो मेरा फील्ड करंट क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है, फील्ड करंट मेरा क्या होगा, बढ़ेगा। बिकॉज देखो ये वाला पोर्शन अगर मेरा कम होता है, ठीक है, तो मेरा फील्ड करंट बढ़ता है। तो सिंस अगर फील्ड करंट बढ़ेगा तो यहाँ से साफ समझ सकते हो कि फ्लक्स आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो फ्लक्स हमारा बढ़ जाएगा। तो अगर आपका फ्लक्स बढ़ेगा, ठीक है, फ्लक्स अगर बढ़ता है तो स्पीड आपकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। यानी फ्लक्स जितना ज़्यादा उतनी स्पीड आपकी कम होगी, क्लियर है चीज़। तो अगर आप रेगुलेटर, फील्ड रेगुलेटर की, ठीक है, फील्ड रेगुलेटर का जो रेजिस्टेंस है वो जीरो रख देते हो तब आपकी स्पीड आपको मिनिमम मिल सकती है, क्लियर है। तो सिंपली आप बोलेंगे बी ऑप्शन आपका correct answer. The speed of a DC shunt motor can be raise above its rated speed, ठीक है। तो ये सब मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ कैसे हो सकती है, जब आप फील्ड सर्किट में एक रेजिस्टेंस इंसर्ट कर दो, ठीक है। तो inserting an additional resistance in the field circuit, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। बिकॉज देखो आप अगर फील्ड रेजिस्टेंस को बढ़ा देते हो, ठीक है, देखो शॉर्टकट ऐसे बता देता हूँ, फील्ड रेजिस्टेंस को आप अगर बढ़ाते हो तो आपका फील्ड करंट कम हो जाता है, ठीक है। फील्ड करंट कम होता है तो आपका सिंपली फ्लक्स कम हो जाता है, फ्लक्स कम होता है तो आपकी स्पीड बढ़ जाती है, ठीक है। तो आपका simple B option correct answer. Which of the following statement associated with field control of DC shunt motor is correct. यानी देखो फील्ड कंट्रोल है तो फील्ड कंट्रोल में तो स्पीड आपकी कंट्रोल होगी अबव, ठीक है, speed can be varied above the base speed या फिर above the rated speed, clear है चीज। तो देखो आपका आंसर क्या हो जाएगा, simple, speed can be varied above to the extent of satisfactory commutation and below no variation, ठीक है। यानी देखो अबव रेटेड स्पीड से तो कोई नीचे, उससे नीचे कोई वेरिएशन होगा नहीं, ठीक है, उसके अबव आप कंट्रोल करेंगे उसको यहाँ तक, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि आप उसको बढ़ाते ही जा रहे हो बढ़ाते ही जा रहे हो, ठीक है, ऐसा भी नहीं होगा। बिकॉज एक पर्टिकुलर ऐसी स्पीड होगी वहाँ तक ही आप उस स्पीड को अचीव कर सकते हो। बिकॉज देखो आप अगर बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड हो गई तो कम्यूटेशन भी फिर आपका पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है, यानी रिवर्सल ऑफ करंट जो है वो भी आपका पॉसिबल नहीं हो पाएगा अगर बहुत तेज़ स्पीड होगी तो, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर एक्सटेंट तक ही आप उस स्पीड को वेरिड कर सकते हो। तो सी ऑप्शन आपका correct answer.
The speed of DC shunt motor supplying a load at its rated speed can be reduce by, speed को क्या करना है, रिड्यूस करना है, यानी स्पीड को रिड्यूस करना है। तो स्पीड को रिड्यूस करने के लिए क्या करते हैं, आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल यूज करते हैं। आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल में क्या करते हैं, एक एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस हम ऐड करते हैं सिंपली आर्मेचर सर्किट में। क्लियर है, आपका simple A option correct answer. The most inefficient method for speed control of DC motor is, कौन सा होता है, आर्मेचर कंट्रोल, ठीक है, बिकॉज इसमें देखो आपके लॉसेस होते हैं, एक्सपेंसिव होता है ये, ठीक है, आर्मेचर में हीटअप होती है, आर्मेचर आपका गर्म होता है, उस वजह से आपको अलग से एक एडिशनल जो कंट्रोल बेसिकली उस हीट डेसिपेशन के लिए अलग से आपको इंस्ट्रूमेंट भी इक्विपमेंट भी आपको लगाना पड़ता है, तो ये महंगा पड़ता है हमें, ठीक है। तो ये सबसे इनएफिशिएंट है आपका सी ऑप्शन। और इसके अगर और फर्दर डिसएडवांटेज देखें तो ये तीनों इसी के डिसएडवांटेज है, ठीक है। तो इसमें बस ड्रॉबैक पूछे थे आपके, तो सिंपल तीनों करेक्ट है, तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे। DC shunt motor is operating at no load, if the armature is shunted by a resistance its speed will. अब देखो सिंपल अगेन आर्मेचर वाला है, ठीक है, तो आर्मेचर में आपकी हमेशा स्पीड बिलो रेटेड स्पीड ही होती है, ठीक है, तो स्पीड हमेशा यानी कि डिक्रीज ही होती है, तो क्या हो जाएगा सिंपल डिक्रीज, यानी कि बी ऑप्शन आपका correct answer. The shunted armature control method of speed control for DC shunt motor, ठीक है, यानी जो शंटेड आर्मेचर कंट्रोल मेथड है, ठीक है, स्पीड कंट्रोल का, इसमें देखो पूछा इस बारे में, तो ये आपका होता है suitable for rapidly changing load, ठीक है। नॉर्मली देखो एक आपका normal armature resistance control method होता है, एक आपका होता है शंटेड आर्मेचर कंट्रोल, ठीक है। तो नॉर्मल जो आपका आर्मेचर कंट्रोल मेथड होता है वो आपका लोड के चेंज होने के साथ उसकी स्पीड भी चेंज होती है, ये उसमें प्रॉब्लम आती है, तो उसको हमने थोड़ा मॉडिफाई करके शंटेड आर्मेचर कंट्रोल मेथड बताया, ठीक है। तो इसमें क्या रहता है कि ये आपका सूटेबल रहता है, अगर लोड आपका चेंज भी हो जाए तो भी आपकी स्पीड में इतना वेरिएशन नहीं होता, ठीक है। तो आपका C option correct answer. The armature voltage control is considered suitable for a DC motor driven at constant torque, ठीक है, ये ऑलरेडी बता रखा हूँ आर्मेचर वोल्टेज और जो फील्ड फ्लक्स कंट्रोल है उन दोनों के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 313 में आप देख सकते हो। क्लियर है चीज़। अगला क्वेश्चन देखते हैं। If the voltage applied across the armature of a DC motor is reduced by 5% keeping the load current and field current unchanged, the speed of the motor will. तो देखो आप जो भी मशीन बनाते हो, ठीक है, कोई भी आपकी मोटर हो, देखो जैसे ये आपका आर्मेचर का रेजिस्टेंस रहता है एंड ये आपका आर्मेचर रहता है, ठीक है। अब मोटर में हम क्या करते हैं, देखो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, यानी यहाँ पे आपका ये शाफ्ट होता है, ठीक है, इस शाफ्ट से हमें जो भी घुमाना होता है, जिसको भी मैकेनिकल पावर चाहिए उसको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो करंट आपका फ्लो होता है, ठीक है, यही करंट आपका कौन सा होता है, लोड करंट होता है, ठीक है, और यही करंट आपका आर्मेचर करंट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं ये समझाना चाह रहा हूँ, बिकॉज इसने बोला देखो लोड करंट अनचेंज है, इसका मतलब हो गया कि आर्मेचर करंट आपका अनचेंज है, यानी आर्मेचर करंट आपका क्या है, कॉन्स्टेंट है, एंड आपका इसने बोला फील्ड करंट भी आपका कॉन्स्टेंट है, यानी कि आप जब सप्लाई वोल्टेज को 5% रिड्यूस कर रहे हो तो अब इनमें कोई चेंज नहीं हो रहा आपका, ये बोला क्वेश्चन में, ठीक है। अगर फील्ड करंट कांस्टेंट है तो यहाँ से हम सिंपल रिलेट कर सकते हैं कि फ्लक्स आपका कांस्टेंट है। देयरफॉर आपका सिंपल जो रिलेशन रहता है, देखो स्पीड, ठीक है, स्पीड यानी एन, ये आपकी देखो प्रोपोर्शनल रहती है बैक ईएमएफ divided by flux, ये रिलेशन रहता है। अब देखो बैक ईएमएफ को हम नॉर्मली क्या लिखते हैं, देखो अप्लाइड वोल्टेज माइनस जो भी आर्मेचर रेजिस्टेंस की वजह से जो ड्रॉप होता है डिवाइडेड बाय फ्लक्स। तो देखो आपका फ्लक्स कांस्टेंट है, आई ए कांस्टेंट है, यानी आर्मेचर करंट कांस्टेंट है, तो ये ड्रॉप भी आपका कांस्टेंट है, because R A की वैल्यू तो कभी चेंज होती नहीं, ठीक है। तो ये ड्रॉप भी कांस्टेंट, ये फ्लक्स भी कांस्टेंट, ठीक है। तो साफ यहाँ से देखने से पता चल रहा है कि जो आपकी स्पीड है, ठीक है, एन, ये आपके सिंपली प्रोपोर्शनल हो गई आपके अप्लाइड वोल्टेज के, ठीक है। तो इसने बोला कि अप्लाइड वोल्टेज को आप अगर फाइव परसेंट रिड्यूस कर रहे हो तो स्पीड में क्या फ़र्क पड़ेगा, सिंस डायरेक्ट रिलेशन है, अगर अप्लाइड वोल्टेज पाँच परसेंट रिड्यूस करते हो तो स्पीड भी आपकी पाँच परसेंट रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। अब देखो ये सेम क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 219 भी था, ठीक है, उसमें भी मैंने आपको बताया था, उसमें बस ये फ़र्क था कि उसने रिड्यूस की जगह इंक्रीज किया था। क्लियर चीज़ ये? तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। A shunt motor supplies at 250 volt, runs at 900 RPM and the armature current drawn is 30 ampere. The resistance of the armature circuit is 0.4 ohm. The resistance required in series with the armature to reduce the speed to 600 RPM when the armature current is 20 ampere will be. तो देखो एकदम सिंपल स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, ठीक है, केसेस वाइज सॉल्व करते हैं इसको, ठीक है। तो देखो पहले डीसी शंट मोटर दिए उसको बनाओ, ये आपकी हो गई डीसी शंट मोटर, ये मेरा फर्स्ट केस है, ठीक है ना, फर्स्ट केस है ये मेरा। अब देखो इसने बोला कि कितने वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं हम, 250 वोल्ट सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। और इसने आर्मेचर रेजिस्टेंस दिया है 0.4 ओम, ठीक है। इसने आर्मेचर करंट भी दे रखा है, आर्मेचर करंट ये वाला कितना दिया इसने, 30 एम्पियर, ठीक है, 30 एम्पियर। और इसने कुछ भी डेटा नहीं दिया हमें, ठीक है ना। एंड ये आपका फील्ड करंट चलो लिख लेते हैं, इसको I F लिख लेते हैं, ठीक है, दे नहीं रखा, फील्ड रेजिस्टेंस भी नहीं दे रखा, आर एफ लिख लेते हैं, बैक ई एम एफ नहीं दिया तो ई बी लिख लेते हैं, ठीक है। सिंस फर्स्ट केस लेके चल रहे तो इसको ई बी वन लिख लो, ठीक है। अब देखो स्पीड इसने दे रखी है, ठीक है, इस केस में स्पीड हमारी एन वन लिख लेते हैं, तो एन वन इसने दिया nine hundred R P M, nine hundred R P M, ठीक है। अब इसने बोला देखो second case same shunt motor, ठीक है। इस केस में देखो अप्लाइड वोल्टेज अभी भी आपका सेम है two fifty volt, two fifty volt, armature का रेजिस्टेंस अभी भी पॉइंट फोर ओम है, ठीक है। एंड बैक ईएमएफ नहीं दिया इसने, तो इसको लिख लो plus minus E B two, ठीक है, back E M F. And armature current इसने दे रखा है, ठीक है, इस केस में इसने बोला ट्वेंटी एम्पियर, देखो ये रहा ट्वेंटी एम्पियर, ठीक है। तो ये आपका हो गया ट्वेंटी एम्पियर, यहाँ तक ठीक है। अब देखो फील्ड करंट इसने नहीं दिया, इसको लिख लो I F, ठीक है, ये आपका आर एफ, इतना ठीक है आपका। अब देखो इसने स्पीड जरूर दे रखी है हमें, स्पीड इसने बोला है कि एन टू हमारी स्पीड है सिक्स हंड्रेड आर पी एम, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार देखो स्पीड आपकी क्या हुई, कम हुई है स्पीड, ठीक है। तो स्पीड कम कैसे होती है, आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल से, यानी आर्मेचर में आपने एक रेजिस्टेंस ऐड किया होगा तभी तो स्पीड कम होगी, तो ये रेजिस्टेंस आपने ऐड किया है, तो इस रेजिस्टेंस की हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। ये पूछा है इस क्वेश्चन में, क्लियर है, इतना क्वेश्चन समझ गए पूरा। अब देखो सिंपल क्या करते हैं, स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे, ठीक है। पहले ही देखो एक चीज़ बता देता हूँ, देखो जो फील्ड करंट आपका होगा, फील्ड करंट आपका क्या होगा, 250 वोल्ट, ठीक है, डिवाइडेड बाय आपका आर एफ, ठीक है। दोनों ही केस में देखो 250 वोल्ट ही अप्लाइड हो रहा है और दोनों ही केस में आपका फील्ड का रेजिस्टेंस आर एफ ही है, तो एक तरह से ये क्या हो गया, कांस्टेंट, यानी ये आप जब स्पीड को कम कर रहे हो तो फील्ड फ्लक्स में कुछ भी चेंज नहीं हो रहा, यानी फ्लक्स आपका क्या रह रहा है, कांस्टेंट रह रहा है। इतना समझ गए आप। अब देखो सिंपल क्या करो, यहाँ पे आप केवीएल लगा सकते हो, ठीक है, सिंपल केवीएल लगा के बैक ईएमएफ निकाल सकते हो, केवीएल। तो ये आपका आ जाए देखो 250 वोल्ट, ठीक है, 250 माइनस आर्मेचर करंट है मेरा 30 एम्पियर, ठीक है, आर्मेचर का रेजिस्टेंस मेरा 0.4 ओम, देन माइनस मेरा back EMF E B one equals to zero, ठीक है। इसको सॉल्व करके आप सिंपल बैक ईएमएफ निकाल दो E B one, E B one यहाँ से आपको मिल जाएगा 238 वोल्ट, क्लियर है इतना। अब देखो सेम इस केस में भी केवीएल लगाओ, ठीक है, सेम केवीएल लगाते हैं। तो देखो इसमें केवीएल लगाओगे तो क्या आएगा, देखो 250 वोल्ट माइनस आर्मेचर करंट मेरा कितना है, इसने बोला 20 एम्पियर, तो ये आपका 20 एम्पियर ब्रैकेट, रेजिस्टेंस मेरा कितना है देखो 0.4 तो आर्मेचर का रेजिस्टेंस, और मैंने सीरीज में एक आर और जोड़ दिया है तो इसको आर लिख लेते हैं, ठीक है, माइनस आपका back E M F E B two, E B two equals to zero, ठीक है। तो यहाँ से बैक ई एम एफ निकाल सकते हो ना ईजिली, तो ई बी टू जो मेरा आएगा यहाँ पे, ये देखो कितना हो जाएगा 250 minus twenty multiplied with point four, ये पॉइंट फोर प्लस आर, यहाँ तक क्लियर आपका, ये मेरा आ गया back E M F second case में। तो दोनों केस आप समझ गए, ठीक है। अब देखो सिंपल हमें स्पीड का रिलेशन पता है, देखो स्पीड इज प्रोपोर्शनल टू आपका बैक ई एम एफ, ठीक है, E B divided by flux, ठीक है, बट सिंस फ्लक्स कांस्टेंट है तो यहाँ से क्या हो गया simple relation, speed is proportional to आपका बैक ई एम एफ, ठीक है, बिकॉज फ्लक्स आपका कांस्टेंट है, क्लियर है। तो यहाँ से अगर मैं देखो सिंपल लिखता हूँ तो इसको ऐसे लिख सकता हूँ ना, N two by N one, N two by N one equals to क्या हो जाएगा simple back E M F E B two divided by E B one, ठीक है। अब एन टू मेरी कितनी है, six hundred R P M speed है, एन वन मेरी कितनी है, nine hundred R P M है, इक्वल्स टू ई बी टू मेरा कितना देखो मैंने निकाल दिया ना, टू फिफ्टी माइनस ट्वेंटी ब्रैकेट आपका देखो पॉइंट फोर ओम प्लस आपका सीरीज में जो हमने ऐड किया डिवाइडेड बाय, ठीक है, ई बी वन मेरा है टू थर्टी एट वोल्ट, तो ये आपका आ गया टू थर्टी एट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सारा डेटा गिवन है, बस आर निकालना है, ठीक है। तो इसको रीअरेंज करके निकाल सकते हो। तो यहाँ से आपको देखो मिलेगा ये twenty point four plus R equals to ninety one point three four, ठीक है। तो यहाँ से आप सिंपल रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल सकते हो। तो यहाँ से आपको जो रेजिस्टेंस मिलेगा आर, ठीक है, ये आपका आ जाएगा फोर पॉइंट वन सेवन ओम, ठीक है। सिंपली आप कैलकुलेट कर सकते हो, कैलकुलेटर से आपको आंसर मिल जाएगा आपका, क्लियर है। आपका क्या होगा, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। A 220 volt DC shunt motor is operating at a speed of 1440 RPM. The armature resistance is 1 ohm and armature current is 10 ampere. If the excitation of the machine is reduced by 10%, the extra resistance to be put in the armature circuit to maintain the same speed and torque will be. अब देखो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, ठीक है। स्पीड बोलिए ना, देखो स्पीड सेम मेंटेन रखनी है और हमें क्या निकालना है, आर्मेचर रेजिस्टेंस, ठीक है, कितना ऐड करना है। तो देखो स्पीड का रिलेशन सबसे बेस्ट एक ही रिलेशन रहता है आपका, देखो हमेशा इसमें कुछ फर्क नहीं है, हमेशा यही रिलेशन रहेगा ई बी अपॉन फाइव, ठीक है।
इसमें हमें निकालना है, देखो एक तो बैक ईएमएफ निकालना पड़ेगा, एक आपका फ्लक्स निकालना पड़ेगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन में फ्लक्स आपका कांस्टेंट था, यहाँ पे आपका फ्लक्स कांस्टेंट नहीं है, ठीक है। यही डिफरेंस है लास्ट क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में, ठीक है इतना। अब देखो सिंपल एकदम स्टेप बाय स्टेप करते हैं, ठीक है। इसी शंट मोटर बोलिए तो पहले उसको बनाते हैं। अब देखो आर्मेचर रेजिस्टेंस इसने दिया वन ओम, ठीक है। इनपुट वोल्टेज इसने दिया टू ट्वेंटी वोल्ट, आर्मेचर करंट जो दिया, ठीक है, आर्मेचर करंट इसने फर्स्ट केस के लिए दे रखा है ना टेन एम्पियर, ठीक है। बैक ई एम एफ इसने नहीं दिया तो प्लस माइनस ये आपका ई बी वन हो जाएगा फर्स्ट केस का। अब देखो जो जो डेटा दे रखा है इस फर्स्ट केस के लिए, ठीक है, ये मेरा क्या है फर्स्ट केस है, ठीक है ना। इस फर्स्ट केस के लिए जो जो डेटा दे रखा है वो मैं पहले एक बार राइट डाउन कर देता हूँ, ठीक है। तो देखो आपका पहले एन वन स्पीड दे रखी है इस केस में, स्पीड हमारी कितनी है देखो fourteen hundred forty R P M. And आपका जो देखो जो आर्मेचर करंट दिया है, ठीक है, आई ए वन लिख लेता हूँ इसको, ये इसने मेरे को दे दिया टेन एम्पियर, ठीक है। फ्लक्स इसने दे नहीं रखा, ठीक है, तो फ्लक्स को लिख लेते चलो इसने हमें दे दिया फ्लक्स फाइव, ठीक है। टॉर्क इसने जो दिया है हमें टॉर्क, ठीक है, ये भी इसने दे तो नहीं रखा, तो लिख लेते हैं फर्स्ट केस है इसलिए टी वन लिख लेते हैं, इतना ठीक है आपका। अब देखो सिंपल मैं क्या करता हूँ, इस लूप में के वी एल लगाता हूँ, तो के वी एल लगाऊँ क्या मिलेगा देखो टू ट्वेंटी वोल्ट, ठीक है, माइनस मेरा करंट है ten ampere multiplied with one ohm minus मेरा back E M F E B one first case का, ठीक है, इक्वल्स टू जीरो। तो यहाँ से मेरे को बैक ई एम एफ तो देखो सिंपली मिल जाएगा E B one equals to two ten, ठीक है, टू टेन वोल्ट, यहाँ तक ठीक है, बैक ई एम एफ मिल गया मेरे को। अब देखो सेकंड केस में आओ, ठीक है, सिंपल एक डीसी शंट मोटर बना दी हमने, क्लियर है। अब इनपुट वोल्टेज तो अच्छे से कुछ चेंज किया नहीं, ठीक है, इनपुट वोल्टेज अभी भी टू ट्वेंटी वोल्ट है, आर्मेचर का रेजिस्टेंस चेंज होगा नहीं, अभी भी वन ओम ही रहेगा, ठीक है। ये plus minus back E M F E B two, इसके अलावा इसने कुछ भी नहीं दे रखा, ठीक है, इस केस में। और चलो हम मान लेते हैं, देखो यहाँ पे जो करंट फ्लो होगा सेकंड केस है, इसलिए लिख लेते हैं ये आर्मेचर करंट आई ए टू, ठीक है ना। अब देखो एकदम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, आपको कैसे इन क्वेश्चंस को करना है वो आप समझो पहले, ठीक है ना। अब देखो जो सेकंड केस है इसमें स्पीड इसने क्या बोली, सेम स्पीड है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ N two equals to same speed N, तो उसको लिख लेते हैं fourteen hundred forty R P M. Armature current हमें नहीं पता, ठीक है, आई ए टू हमें नहीं पता, तो ये मैं क्वेश्चन मार्क कर देता हूँ, ठीक है। और देखो हमें ये रेजिस्टेंस हमने ऐड किया है, ठीक है, क्यों ऐड किया है, बिकॉज हमें इस रेजिस्टेंस की ही वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब देखो जो टॉर्क है आपका, इस केस में जो टॉर्क होगा टी टू, ठीक है, टॉर्क भी आपका क्या होगा, सेम रहेगा, यानी जो टी वन का टॉर्क है वही रहेगा, बिकॉज इसने क्वेश्चन में मेंशन किया same speed and same torque, ठीक है, same speed and torque will be, यानी टॉर्क और स्पीड आपकी सेम है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्लियर चीज, इनसे ही सारा आपका अब सॉल्व होने वाला है। एंड जो फ्लक्स है, ठीक है, फ्लक्स फाइव टू हो जाएगा इस केस में। क्या बोला देखो, फ्लक्स इसने टेन परसेंट रिड्यूस कर रहे हैं, यानी टेन परसेंट कम कर रहे हैं, तो पहले आपका फ्लक्स था फाइव, तो अब टेन परसेंट रिड्यूस करने के बाद कितना हो जाएगा, पॉइंट नाइन फाइव, ठीक है। सिंपल आपको मैंने ऐसे भी समझा रखा है, ऐसे भी ले सकते हो। इसको मान लो हंड्रेड वेबर, तो ये आपका हो जाएगा नाइन्टी वेबर, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है। ये सारा डेटा हमने जो जो गिवन था वो सारा निकाल दिया हमने। अब देखो अगर मैं यहाँ पे सिंपल के वी एल लगाता हूँ, ठीक है, इस लूप में, क्लियर है, सिंपल के वी एल लगाता हूँ। देखो के वी एल यहाँ से देखो मेरे को क्या मिल जाएगा टू ट्वेंटी वोल्ट, ठीक है, टू ट्वेंटी माइनस मेरा जो भी आर्मेचर करंट होगा, ठीक है, मेरे को वैल्यू नहीं पता, आई ए टू लिख लेता हूँ, ब्रैकेट मेरा रेजिस्टेंस है वन ओम प्लस मेरा जो भी मैंने सीरीज में आर ऐड किया है, ठीक है, माइनस मेरा back E M F E B two, E B two equals to zero, यहाँ तक आपका ठीक है ना। अब यहाँ से देखो मैं अगर सिंपल बैक ई एम एफ की वैल्यू लिखता हूँ ई बी टू की, ठीक है, तो E B two equals to यहाँ से मेरे को ये वैल्यू मिल गई टू ट्वेंटी, ठीक है, minus I A two, I A two bracket one plus R, ये मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को क्वेश्चन में चाहिए रेजिस्टेंस की वैल्यू ना, ठीक है, तो उसके लिए मेरे को देखो एक तो ई बी टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी और आई ए टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी। ये दोनों वैल्यू मिल गई तो मेरा रेजिस्टेंस निकल जाएगा ईजिली। तो देखो फॉर ई बी टू, ठीक है, आप ई बी टू कैसे निकालोगे देखो इसको समझो। अब देखो हमें ऑलरेडी पता है कि जो बैक ई एम एफ होता है ये आपका प्रोपोर्शनल रहता है एन इंटू फाइव के, ठीक है। तो यहाँ से देखो सिंपल रिलेशन क्या निकल गया, देयरफॉर ई बी टू, ठीक है, E B two divided by आपका E B one, E B one equals to क्या हो जाएगा, फिर ले लो simple N two by N one, N two by N one into flux आपका हो जाएगा phi two by phi one, ठीक है। सारी वैल्यू आपको पता है, तो यहाँ से आप ई बी टू निकाल लो सिंपल। देखो E B two equals to simple, देखो ये स्पीड मैं कैंसिल आउट कर देता हूँ, ठीक है, बिकॉज देखो तो सेम स्पीड बोला है ना इसने, तो स्पीड तो आपकी सेम है। फ्लक्स लिख लेता हूँ यहाँ पे, देखो फाइव टू मेरा कितना है पॉइंट नाइन, ठीक है, फाइव, और फाइव वन मेरा है सिंपल फाइव, ठीक है, इंटू ई बी वन मैं निकाल चुका हूँ टू हंड्रेड टेन वोल्ट, यही है। तो यहाँ से मेरे को ई बी टू मिल गया, तो ई बी टू जो मेरा बैक ई एम एफ आया ये मेरे को मिल गया वन एटी नाइन वोल्ट, क्लियर है इतना। अब नेक्स्ट देखो फॉर आई ए टू, ठीक है, आर्मेचर करंट भी तो चाहिएगा सेकंड केस वाला। तो देखो आर्मेचर करंट कैसे निकाल सकते हो, क्वेश्चन में इसने साफ मेंशन किया है कि टॉर्क आपका सेम है, ठीक है, तो टॉर्क वाला रिलेशन यूज करो। देखो torque is proportional to flux into आपका आर्मेचर करंट, ठीक है। तो यहाँ से क्या रिलेशन निकला, देयरफॉर सिंपल देखो टॉर्क आपका देखो T two by T one, T two by T one equals to flux आपका हो जाएगा देखो phi two by phi one, phi two by phi one multiplied with आपका armature current I A two divided by I A one, ठीक है। तो यहाँ से ये तो टॉर्क तो कैंसिल आउट हो जाएगा बिकॉज सेम टॉर्क है, ठीक है, बोला है ना सेम स्पीड एंड टॉर्क। तो यहाँ से देखो सिंपल अगर मैं आई ए टू निकालता हूँ आर्मेचर करंट सेकंड केस में आई ए टू, ठीक है, तो यहाँ से ये आई ए टू क्या आ जाएगा देखो phi one into I A one I A one divided by आपका फाई टू, ठीक है, यही मिलेगा। तो यहाँ से सारी वैल्यू सिंपल पुट कर सकते हो और यहाँ से आपका आर्मेचर करंट आई ए टू मिल जाएगा इलेवन पॉइंट इलेवन एम्पियर, ठीक है इतना, ठीक है। दोनों वैल्यू हमने निकाल दी। अब सिंपली यहाँ पे देखो पुट कर दो, ये आपका है वन एटी नाइन, ठीक है, इक्वल्स टू टू ट्वेंटी माइनस ये आपका इलेवन पॉइंट इलेवन, ठीक है, bracket one plus R, clear है इतना। ये आपका क्या आ गया देखो इलेवन पॉइंट इलेवन, ठीक है, then one plus R equals to ये आपका आ जाएगा थर्टी वन, ठीक है। सिंपल थर्टी वन को डिवाइड करेंगे इलेवन पॉइंट इलेवन से, तो ये आपका आ जाएगा देखो one plus R, one plus R equals to two point seven nine, ठीक है। तो यहाँ से आपका रेजिस्टेंस निकल जाएगा वन पॉइंट सेवन नाइन ओम, ठीक है। आपका आंसर क्या हो गया सिंपल one point seven nine ohm, clear है। देखो आपको कुछ इतना करना नहीं था, देखो इतना कॉम्प्लिकेट कर देते हो आप सिंपली। देखो ये रिलेशन आप स्टार्टिंग से पढ़ते हुए आ रहे हो, ये रिलेशन आप स्टार्टिंग से पढ़ते हुए आ रहे हो, ठीक है। क्वेश्चन में सारी चीज़ें मेंशन कर दी, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ते हो तो ईजिली एकदम क्वेश्चन हो जाते हैं, इतने कॉम्प्लिकेट भी, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा सिंपल वन पॉइंट सेवन नाइन ओम, यानी ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। Separately excited DC motor runs at 1500 RPM under no load with 200 volt applied to the armature. The field voltage is maintained at its rated value. The speed of the motor when it delivers a torque of 5 Newton meter is 1400 RPM as shown in the figure. The rotational losses and armature reaction are neglected. देखो आपकी कोई सेपरेटली एक्साइटेड डीसी मोटर है, ठीक है। अब इसने क्या बोला देखो जब आपका नो लोड है तो नो लोड पे आपकी स्पीड है फिफ्टीन हंड्रेड आरपीएम, ठीक है। एंड इसने बोला जब आपका मोटर फाइव न्यूटन टॉर्क, ठीक है, फाइव न्यूटन मीटर आपका टॉर्क डिलीवर कर रही है, तब आपकी स्पीड जो है वो आपकी है फोर्टीन हंड्रेड आरपीएम, ठीक है। तो दो केस यहाँ से आपको साफ साफ मिल गए, एक आपका ये नो लोड वाला और एक आपका ये फाइव न्यूटन मीटर वाला केस मिल गया, ठीक है। दो केस है, दोनों से कंपेयर करके हम जो भी इसने फाइंड आउट करने को बोला है वो निकाल देंगे, ठीक है। सेपरेटली एक्साइटेड बोला है तो ये आपकी कोई सेपरेटली एक्साइटेड हो गई, ठीक है। तो इसमें आपका देखो आर्मेचर का रेजिस्टेंस होगा तो ये आपका आर ए लिख लेते एंड आपका बैक ई एम एफ होगा तो ये आपका ई बी लिख लेते बैक ई एम एफ, ठीक है। एंड अप्लाइड वोल्टेज वी लिख लेते इसको। अब देखो इसने बोला है कि the field voltage is maintain at its rated value, यानी कि जब आपका नो लोड और जब ये आपका फाइव न्यूटन मीटर टॉर्क डिलीवर कराए, दोनों ही केस में हमने वोल्टेज एक फिक्स मेंटेन कर रखा है आपकी फील्ड वाइंडिंग पे, ठीक है। तो वोल्टेज अगर फिक्स मेंटेन कर रखा है तो यहाँ से क्या समझे कि फ्लक्स तो आपका दोनों ही केस में कांस्टेंट है, यानी नो लोड पे जो फ्लक्स है वही फ्लक्स आपका जब ये five newton metre torque deliver कर रहा है तब वो वाला फ्लक्स है, ठीक है। तो दोनों फ्लक्स सेम है इसलिए फ्लक्स हमारा हो गया कांस्टेंट, क्लियर इतना। अब देखो यहाँ पे ये हमारा जो आर्मेचर करंट फ्लो होगा वो आपका हो गया आई ए, ठीक है। अब देखो यहाँ से अगर मैं सिंपल के वी एल लगा के बैक ई एम एफ निकालता हूँ, ठीक है। तो सिंपल देखो डायरेक्ट मैं बैक ई एम एफ का फॉर्मूला लिख रहा हूँ, तो बैक ई एम एफ क्या हो जाएगा E B equals to applied voltage minus I A into R A, यही होगा। अब देखो यहाँ से अगर मैं यहाँ से आर्मेचर रेजिस्टेंस निकालता हूँ, अगर मेरे को यहाँ पे आर्मेचर रेजिस्टेंस निकालना है तो देखो आर्मेचर रेजिस्टेंस निकालने के लिए ये आपको जाएगा अप्लाइड वोल्टेज माइनस जो भी मेरा बैक ईएमएफ है डिवाइडेड बाय मेरा आर्मेचर करंट। यहाँ तक आपका क्लियर है। अब देखो मैंने आपको ये डाउट हो सकता है कि मैंने आर्मेचर रेजिस्टेंस यहाँ से क्यों निकाला है, ठीक है, बिकॉज जो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है, तो फर्स्ट क्वेश्चन में देखो इसने क्या पूछा है, the armature resistance of the motor region. पहले हमें आर्मेचर रेजिस्टेंस निकालना है, ठीक है ना, क्लियर है। इसलिए ये मैंने आर्मेचर रेजिस्टेंस का यहाँ पे फॉर्मूला लिख लिया, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को पता रहेगा कि मेरे को क्या क्या निकालना है, क्लियर है चीज़ ये। तो देखो पहला केस जो इसने दिया वो नो लोड वाला केस है। अब देखो मैंने आपको बहुत बार समझा रखा है, देखो ये आपका कोई शाफ्ट होता है मोटर का, ये शाफ्ट बेसिकली रोटेट होता है, ठीक है, और जिसको भी आप जो भी लोड आपने इससे कनेक्ट कर रखा होता है उसको आप मैकेनिकल पावर प्रोवाइड करते हो, ठीक है। बट अगर देखो आपका कोई लोड ही नहीं है, लोड कनेक्ट अगर नहीं कर रखा आपने शाफ्ट से, तो सिंपल क्या होगा कि आपका इनपुट से जो करंट लेगी मशीन वो सिर्फ किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होगा, आपके लॉसेस के लिए। लॉसेस भी कौन से, फ्रिक्शन और आपके विंडेज लॉसेस के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। बट आप अगर लोड को कनेक्ट करते हो अपनी मोटर से तो इनपुट से वो करंट किसके लिए लेगा, उस लोड को ड्राइव करने के लिए लेगा, ठीक है। बट सिंस देखो क्वेश्चन में मेंशन किया कि इसने रोटेशनल लॉसेस को नेग्लेक्ट करने को बोला है, तो रोटेशनल लॉसेस को अगर आप नेग्लेक्ट ही कर देते हो तो नो लोड पे आपका इनपुट से कोई करंट ही नहीं लेगा, बिकॉज लॉसेस है नहीं ना, ठीक है। तो सिंपल क्या हो जाएगा, एट नो लोड, तो सिंपल बोल सकते हैं कि आर्मेचर करंट हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, नो लोड पे। मैं इसको वन लिख लेता हूँ, ठीक है। ये मेरा फर्स्ट केस है ना नो लोड वाला, मैंने अभी बताया देखो एक केस आपका नो लोड पे बनेगा, एक केस आपका फाइव न्यूटन मीटर पे बनेगा, ठीक है ना। तो आई ए वन तो मेरा जीरो हो गया, ठीक है, बिकॉज देखो इसने बोला है लॉसेस को नेग्लेक्ट करना है और नो लोड पे आपका जो इनपुट से करंट लेती है मशीन वो सिर्फ लॉसेस के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं, बट लॉसेस को आप अगर नेग्लेक्ट करते हो तो इनपुट से कुछ करंट ही नहीं ले रही मशीन, इसका मतलब ये हो गया। तो इनपुट में करंट क्या हो गया, सिंपल जीरो हो गया, इनपुट से कुछ करंट नहीं ले रहा, तो आर्मेचर करंट हमारा जीरो हो गया, ठीक है। अब देखो अगर आर्मेचर करंट जीरो होता है तो यहाँ पे आप अगर सिंपल अगर बैक ईएमएफ निकालते हो, ठीक है, तो बैक ईएमएफ अगर निकालोगे ई बी, ठीक है, वन लिख ले तो फर्स्ट केस है, तो ये क्या हो जाएगा, जो भी मेरा अप्लाइड वोल्टेज है माइनस जो भी मेरा आर्मेचर करंट आई ए वन, ठीक है, मल्टीप्लाइड विद जो भी मेरा आर्मेचर का रेजिस्टेंस, क्लियर है। तो यहाँ से ये वैल्यू तो मेरी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है, बिकॉज ये करंट जीरो है। तो यहाँ से जो मेरे को ई बी वन मिला, ठीक है, ई बी वन ये मेरा इक्वल होगा अप्लाइड वोल्टेज के, ठीक है। और इसने बोला है कि नो लोड पे जो आपका अप्लाइड वोल्टेज है वो 200 वोल्ट है, ठीक है, तो ये आपका हो गया 200 वोल्ट, यहाँ तक आपका ठीक है। अब देखो दूसरा आपका केस इसने बोला कि जब आपका टॉर्क, ठीक है, दूसरा केस है ये आपका, ठीक है ना, टॉर्क जब आपका है फाइव न्यूटन मीटर, ठीक है, जब आपका टॉर्क फाइव न्यूटन मीटर है, इस टाइम इसने स्पीड दे रखी है ना हमें, ठीक है, तो स्पीड इस टाइम एन टू लिख लिया था, सेकंड केस वाली है, तो स्पीड इसने दे रखी है fourteen hundred R P M, fourteen hundred R P M, ठीक है। और इस फर्स्ट केस में भी नो लोड पे भी हमें स्पीड दे रखी थी इसने, तो लिख लेते हैं एन वन, ये आपकी इसने दिए फिफ्टीन हंड्रेड आर पी एम, ठीक है, फिफ्टीन हंड्रेड आर पी एम।
अब देखो हमें एक रिलेशन ऑलरेडी हमने पढ़ रखा है कि back EMF is proportional to N phi, ठीक है, बट फ्लक्स हमारा कांस्टेंट है, तो यहाँ से ये रिलेशन आपका सिंपल क्या हो जाएगा कि back EMF is proportional to आपके स्पीड, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं बैक ईएमएफ निकालने को क्यों ट्राई कर रहा हूँ, बिकॉज देखो मेरे को एक तो देखो आर ए निकालने के लिए अप्लाइड वोल्टेज चाहिए जो मेरे को पता है, बैक ईएमएफ चाहिएगा नहीं पता, आर्मेचर करंट चाहिएगा नहीं पता, ये दोनों चाहिएंगे ना, बिकॉज देखो नो लोड पे तो ये वैल्यू मैं रख सकता नहीं, नो लोड पे तो मेरा आर्मेचर करंट जीरो है, तो नो लोड पे तो आर्मेचर रेजिस्टेंस आप निकाल ही नहीं सकते, तो आपको सिंपल इस टॉर्क से निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इसकी मदद से पहले देखो बैक ईएमएफ निकालता है, ठीक है। तो ये मेरे रिलेशन मिल गया यहाँ पे, तो यहाँ से हम सिंपल क्या लिख सकते हैं कि ई बी टू, ठीक है, बैक ई एम एफ मेरा जब टॉर्क फाइव न्यूटन मीटर है डिवाइडेड है मेरा नो लोड पे जो बैक ई एम एफ है इक्वल्स टू मेरी जो आपकी टॉर्क फाइव न्यूटन पे जो स्पीड है डिवाइडेड बाय जो मेरी नो लोड पे स्पीड है, ठीक है, यहाँ तक। तो यहाँ से देखो सिंपल मेरे को निकालना था ई बी टू, ठीक है, ई बी टू यहाँ से देखो मेरा कितना आ जाएगा, सिंपल देखो यहाँ से ये हो जाएगा आपका एन टू, ठीक है, into E B one divided by N one, ठीक है। तो अब सिंपली क्या करो, वैल्यूज़ देखो मैंने सारी आपको लिखवा रखी है, सिंपली पुट करो। देखो एन टू मेरा कितना है फोर्टीन हंड्रेड आर पी एम, ठीक है, ई बी वन मेरा कितना है टू हंड्रेड वोल्ट, क्लियर है, डिवाइडेड बाय एन वन मेरा कितना है, देख लो स्पीड फिफ्टीन हंड्रेड आरपीएम, ठीक है, फिफ्टीन हंड्रेड। तो यहाँ से आपको जो बैक ई एम एफ मिला, ठीक है, ई बी टू, ये आपका कितना आ गया वन एटी सिक्स, ठीक है, one eighty six point six three volt, clear है। तो ये आपका कब आया, जब आपका टॉर्क कितना है फाइव न्यूटन मीटर है, ठीक है। अब देखो मेरे को अप्लाइड वोल्टेज पता है, बैक ई एम एफ मेरे को मिल चुका है, मेरे को चाहिएगा आर्मेचर करंट, ठीक है, यानी जब टॉर्क मेरा फाइव न्यूटन मीटर है, यानी कि देखो मेरा टॉर्क जब फाइव न्यूटन मीटर है, ठीक है, तो इस केस में मेरा आर्मेचर करंट क्या होगा वो मेरे को निकालना है, ठीक है। इन सेकंड केस लेके चल रहे हैं तो इसको मैं आई ए टू लिख लेता हूँ, ठीक है, मेरे को ये वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अगर आर्मेचर करंट मिल गया तो बैक ई एम एफ मेरे को पता है, अप्लाइड वोल्टेज मेरे को पता है, तो मैं डायरेक्ट आर्मेचर रेजिस्टेंस निकाल सकता हूँ, ठीक है। तो ये मैं कैसे निकाल सकता हूँ, देखो इसने क्वेश्चन में मेंशन कर दिया टॉर्क फाइव न्यूटन मीटर है, ठीक है। तो देखो हमें पता है कि जो टॉर्क होता है, टॉर्क आपका क्या होता है, output power divided by angular speed. तो आउटपुट पावर आपकी क्या होती है, बैक ई एम एफ, ठीक है, इंटू आपका आर्मेचर करंट डिवाइडेड बाय आपकी एंगुलर स्पीड ओमेगा, ठीक है। अब टॉर्क आपका कौन सा ले रहे हो, इस फाइव न्यूटन मीटर लोगे, ठीक है, यानी सेकंड केस वाला, तो बैक ई एम एफ भी आपको सेकंड केस वाला लेना पड़ेगा, आर्मेचर करंट भी आपका सेकंड केस वाला होगा, यहाँ तक ठीक है आपका। तो देखो यहाँ से अगर जो टॉर्क है, टॉर्क मेरा कितना five newton metre multiplied with, ठीक है, ओमेगा एंगुलर स्पीड कितनी होगी टू पाई, ठीक है, इंटू आपका क्या आएगा एन टू आएगा, यानी वो वाली स्पीड जब आपका टॉर्क फाइव न्यूटन मीटर है, तो एन टू कितना है फोर्टीन हंड्रेड, तो ये आपका मल्टीप्लाइड विथ फोर्टीन हंड्रेड, ठीक है, डिवाइडेड बाय आपका सिंपल सिक्सटी, ठीक है, equals to back E M F E B two निकाल दिया हमने, ये आपका आ गया वन एटी सिक्स, ठीक है, one eighty six point six three, ठीक है, मल्टीप्लाइड विथ आपका आर्मेचर करंट सेकंड केस वाला, ठीक है। तो यहाँ से हमें आर्मेचर करंट मिल जाएगा सिंपली, ठीक है। तो आई ए टू यहाँ से आप जब निकालोगे तो ये आपको मिल जाएगा थ्री पॉइंट नाइन टू।
सेवन एम्पियर। तो देखो सारी वैल्यू हमारी निकल चुकी है, हमें सिंपल आर्मेचर रेजिस्टेंस निकालना है। तो armature resistance equals to applied voltage देखो हमारा कितना है, 200 वोल्ट है, ठीक है, माइनस बैक ईएमएफ मेरा कितना है 186.63, ठीक है, यही है, डिवाइडेड बाय मेरा आर्मेचर करंट कितना है 3.927, ठीक है। इसको आप सिंपली सॉल्व करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा 3.4 ओम। ये आपका हो गया आर्मेचर रेजिस्टेंस। क्लियर है इतना? अब देखो यहाँ पे किसी को ये डाउट हो सकता है कि मैंने ये जो आर्मेचर करंट निकाला ये मैंने इस वाले फॉर्मूले से क्यों निकाला, ठीक है, ये वाला जो टॉर्क का फॉर्मूला है ना इसी से मैंने क्यों निकाला, बिकॉज देखो एक और फॉर्मूला भी आपका तो होता है ना, ये वाला फॉर्मूला देखो torque is proportional to flux into armature current, ठीक है, तो मैंने इससे क्यों नहीं निकाला, ये आपको डाउट हो सकता है। तो देखो जब आपका नो लोड है तो नो लोड पे जो आपका टॉर्क है, ठीक है, टॉर्क बोलो या फिर आर्मेचर करंट बोल सकते हो, ठीक है, नो लोड पे जो आपका आर्मेचर करंट है वो कितना है, जीरो है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे रिलेट कैसे करोगे, आर्मेचर करंट ही अगर जीरो है, ठीक है, तो यहाँ पे फ्लक्स अगर देखो कांस्टेंट होता है तो torque is proportional to armature current आएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर आप ऐसे लेते हो second case upon first case, ठीक है, इक्वल्स टू आपका सेकंड केस का armature current upon first case का आर्मेचर करंट आई ए वन, ठीक है। तो टी टू हमारा फाइव न्यूटन मीटर, ठीक है, टी वन हमारा देखो सिंपल क्या लेंगे, जीरो जीरो इक्वल्स टू, अब देखो आई ए टू हमें निकालना है, ठीक है, divided by I A one मेरा कितना जीरो, तो यहाँ से आप आई ए टू निकाल सकते हो क्या, नहीं निकलेगा यहाँ से, ठीक है, इसलिए हम इस रिलेशन को यूज नहीं कर रहे, बिकॉज ये रिलेशन कब यूज होगा, एस जो प्रोपोर्शनल वाले जो रिलेशन होते हैं, ठीक है, ये तब यूज होते हैं जब आपके पास कोई दो वैल्यू होती है अवेलेबल, ठीक है, बट यहाँ पे आपका देखो एक वैल्यू तो जीरो है, तो उनको आप कैसे निकाल सकते हो, क्लियर है, इसलिए ये वाला फॉर्मूला आपने यूज़ नहीं किया। आपका आंसर कितना आ गया 3.4 ओम, ठीक है, यानी कि आपका 328 का तो आंसर हो गया 3.4 ओम, ठीक है। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या बोला इसने, for the motor to deliver a torque of 2.5 newton metre at 1400 RPM the armature voltage to be applied is, ठीक है। तो देखो ये क्वेश्चन भी थोड़ा अच्छा है। देखो लास्ट क्वेश्चन में, ठीक है, पहले देखो यहाँ पे लिख लेता हूँ, यहाँ पे इसने बोला अगर आपको टॉर्क चाहिए 2.5 न्यूटन मीटर, ठीक है, 2.5 न्यूटन पर चाहिए। देखो यहाँ पे पहले तो बात तो ये हो गई कि यहाँ पे मेरे को आर्मेचर करंट नहीं दिया इस केस में, ठीक है, आर्मेचर करंट मेरे को इसने नहीं दे रखा, ठीक है। एंड देखो इसने बोला है कि ये टॉर्क कब, जब आपकी स्पीड होगी, ठीक है, N one equals to fourteen hundred R P M, ठीक है। एंड देखो इसने बोला क्या है कि इस केस में ये टॉर्क मेरे को किस अप्लाइड वोल्टेज पर मिलेगा, यानी क्या वोल्टेज मेरे को अप्लाई करना पड़ेगा कि मेरे को ये टॉर्क आपका मिल जाए, ठीक है। अब देखो ये तो हमारा हो गया फर्स्ट केस। अब 328 में, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 328 में मेरे को एक केस क्या था कि 5 न्यूटन मीटर मेरे को टॉर्क मिल रहा था, ठीक है, कब मिल रहा था, जब मेरा आर्मेचर करंट, ठीक है, आई ए टू, ये तो मैं निकाल चुका हूँ, ये मेरा था 3.92, ठीक है, 3.92 एम्पियर। और इस केस में स्पीड भी मेरे को पता है, मेरी स्पीड मेरी थी 1400 आरपीएम, ठीक है, 1400 आरपीएम, ठीक है। और इस केस में मेरे को अप्लाइड वोल्टेज भी पता था, ठीक है, अप्लाइड वोल्टेज मेरा कितना था, 200 वोल्ट था।
ठीक है, ये सारी चीज़ें मेरे को पता थी। अब देखो मेरे को सिंपल क्या करना है, इन दोनों केस को कंपेयर कर दो, ठीक है। देयरफॉर टॉर्क आपका देखो प्रोपोर्शनल रहता है फ्लक्स इंटू आर्मेचर करंट के, बट सिंस फ्लक्स आपका कांस्टेंट है तो यहाँ पे जो रिलेशन रहेगा वो हो जाएगा simple torque is proportional to armature current, ठीक है। तो देयरफॉर यहाँ से देखो सिंपल लिख सकते हो T two by T one, ठीक है, T two by T one equals to I A two by I A one. तो यहाँ पे देखो टी टू हमारा टॉर्क है फाइव है, ठीक है, डिवाइडेड बाय टी वन मेरा है two point five newton metre equals to I A two मेरा है थ्री पॉइंट नाइन टू एम्पियर, ठीक है, डिवाइडेड बाय आई ए वन मेरे को निकालना नहीं पता इसलिए। तो यहाँ से देखो मेरे को जो आई ए वन मिलेगा, ठीक है, आर्मेचर करंट, ये कितना आ जाएगा देखो three point nine two, three point nine two multiplied with आपका two point five, two point five divided by आपका जो टॉर्क है फाइव न्यूटन मीटर वाला, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को आर्मेचर करंट मिल जाएगा आई ए वन। तो आई ए वन की मेरी यहाँ से वैल्यू कितनी आ जाएगी देखो सिंपल one point nine six ampere, यहाँ तक ठीक है आपका। तो ये मेरे को करंट कब मिला है, जब मेरा टॉर्क कितना है टू पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर है, ठीक है। अब देखो मेरे को निकालना पड़ेगा बैक ई एम एफ, ठीक है, यानी मेरा बैक ई एम एफ क्या होगा ई बी वन, ठीक है, at torque T equals to two point five newton, two point five newton metre, ठीक है। एंड आपकी स्पीड इस केस में कितनी है N one equals to fourteen hundred R P M, ठीक है, fourteen hundred R P M, clear है। यानी सिंपली मेरे को बैक ई एम एफ निकालना है फोर्टीन हंड्रेड आर पी एम पर। तो देखो मैं देखता हूँ, मैंने अभी निकाला था, ठीक है, देखो ये आपकी फोर्टीन हंड्रेड आर पी एम, ठीक है, यहाँ पे मेरे को बैक ई एम एफ कितना मिला था one eighty six point six three. Because देखो इस रिलेशन में टॉर्क तो चाहे आपका कम करो या ना करो, हमने फाइव से टू पॉइंट फाइव न्यूटन कर दिया, ठीक है, टॉर्क क्लियर है, बट स्पीड तो अभी भी फोर्टीन हंड्रेड आर पी एम है ना, तो स्पीड अगर सेम है तो बैक ई एम एफ हमारा कितना हो जाएगा वन एटी सिक्स पॉइंट सिक्स three, ठीक है। तो यहाँ से मैं लिख लेता हूँ सिंपल कि बैक ई एम एफ तो मेरा हो गया ई बी वन, तो इस केस में वन एटी सिक्स, ठीक है, पॉइंट सिक्स थ्री वोल्ट, क्लियर है इतना। अब देखो ठीक है, सिंपल आप जो बैक ई एम एफ का फॉर्मूला लिखते हुए आ रहे हो इतनी देर से, ठीक है, back E M F equals to क्या होता है अप्लाइड वोल्टेज माइनस आपका आर्मेचर रेजिस्टेंस की वजह से जो भी ड्रॉप होता है, ये लिखते हैं, ठीक है। यहाँ से मेरे को निकालना अप्लाइड वोल्टेज, अप्लाइड वोल्टेज क्या हो जाएगा देखो सिंपल बैक ई एम एफ, ठीक है, प्लस आपका जो भी आर्मेचर रेजिस्टेंस में ड्रॉप होगा I A into R A. But applied voltage किस केस में निकाल रहे हैं हम, टू पॉइंट फाइव न्यूटन के केस में निकाल रहे हैं, ठीक है, यानी जब टॉर्क आपका टू पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर है तब निकाल रहे हैं, तो तब के लिए हमारा देखो आर्मे back E M F E B one, armature current हमारा आई ए वन, ठीक है। तो सिंपल सारी वैल्यू पुट कर दो, देखो वन एटी सिक्स पॉइंट सिक्स three, ठीक है, प्लस कितना ये one point nine six, armature resistance तो चाहे कितना भी टॉर्क हो रेजिस्टेंस तो आपका फिक्स ही रहेगा, तो पहले हम निकाल चुके हैं थ्री पॉइंट फोर ओम, ये आपका आ गया थ्री पॉइंट फोर, ठीक है। तो यहाँ से इसको सिंपल सॉल्व कर दो, आपका अप्लाइड वोल्टेज आपको मिल जाएगा one ninety three, one ninety three point three volt, clear है इतना।
यानी कि आपका B option correct answer. DC shunt motor is required drive a constant power load, ठीक है। क्वेश्चन में देखो ध्यान से वर्ड पढ़ा करो, पहला इसने बोल दिया constant power load at rated speed while drawing rated armature current, ठीक है, रेटेड स्पीड है आपकी और रेटेड आपका आर्मेचर करंट है, ठीक है। Neglecting saturation and all machine losses, सारे सैचुरेशन और मशीन के लॉसेस को नेग्लेक्ट करो। If both the terminal voltage and field current of the machine are halved then, यानी आधे करते हो दोनों को तो क्या होगा, ठीक है। तो किस में बतानी है, देखो एक तो स्पीड में बताना है कि स्पीड में क्या वेरिएशन होगा और आपको आर्मेचर करंट में बताना है कि क्या वेरिएशन होगा, यही बोला है, ठीक है। अब देखो सारा आपका पर यूनिट में डेटा है, तो उसके लिए आपको पहले जो आपका डेटा है, ठीक है, स्टार्टिंग में आपको वो लेट करना पड़ेगा। तो देखो हम मान लेते हैं कि आपका जो अप्लाइड वोल्टेज है, ठीक है, अप्लाइड वोल्टेज हमारा है वन पर यूनिट, ठीक है। हमारा जो आर्मेचर करंट है आई ए, ठीक है, ये भी हमारा कितना है वन पर यूनिट, क्लियर है। एंड आपका और क्या बचा, देखो स्पीड बच गई ना, तो स्पीड भी लिख लेते हैं एन, ये भी हमारी है वन पर यूनिट, ठीक है। तब वन पर यूनिट ले लिए। अब इनसे हम देखेंगे कि इनमें क्या क्या चेंज होता है, ठीक है। अब देखो क्या बोला, डीसी शंट मोटर ना, तो ये आपकी कोई डीसी शंट मोटर हो गई, ठीक है। इसमें ये आपका अप्लाइड वोल्टेज वी हो गया, ये आपका आर्मेचर का रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, ये आपका बैक ईएमएफ हो गया प्लस माइनस ई बी, यहाँ पे ये आपका आर्मेचर करंट हो गया, यहाँ पे ये फील्ड करंट हो जाएगा, ठीक है, आई एफ, एंड इसका जो भी रेजिस्टेंस है वो आपका हो जाएगा फील्ड रेजिस्टेंस यानी आर एफ। क्लियर है इतना? तो देखो जब आपका फर्स्ट केस लेते हैं, ठीक है, फर्स्ट केस बोलने का मतलब कि जब आपने इनको यानी टर्मिनल वोल्टेज को और आपने फील्ड करंट को आधा नहीं किया, ठीक है, तो ये आपका हो गया फर्स्ट केस, ठीक है। तो फर्स्ट केस में देखो अगर मैं सिंपल यहाँ से देखो अगर के वी एल लगाता हूँ, ठीक है, इस लूप में, तो मेरे को क्या मिल जाएगा सिंपल, देखो अप्लाइड वोल्टेज, ठीक है, फर्स्ट केस है इसलिए इन सबको मैं वी वन लेके चलूँगा, ठीक है। वी वन माइनस मेरा हो जाएगा सिंपल देखो I A one multiplied with armature resistance, ठीक है, माइनस मेरा back E M F. First case है इसलिए ये ई बी वन लिख लेंगे, ठीक है, ये आपका हो गया केस, क्लियर है। अब इसने बोला देखो नेग्लेक्टिंग ऑल मशीन लॉसेस, यानी सारे लॉसेस को नेग्लेक्ट करो, यानी कि इस लॉसेस को आप नेग्लेक्ट कर दो, ठीक है, ये आपका हो गया जीरो। तो यहाँ से मेरे को क्या मिला सिंपल, कि अप्लाइड वोल्टेज मेरा जो वी वन है ये मेरा बराबर है ई बी वन के, ठीक है, E B one equals to. अब देखो स्टार्टिंग से यानी जब अपने रिड्यूस नहीं किया, ठीक है, आधा नहीं किया, तब हम अज्यूम करके चल रहे हैं कि सारी वैल्यू वन पर यूनिट है, ठीक है। तो यहाँ से वी वन और ई बी वन, तो ये किसके इक्वल हो गया सिंपल, आपका वन पर यूनिट के इक्वल हो गया, ठीक है। तो ये आपका हो गया वन पर यूनिट। एंड देखो जो आपका फील्ड करंट होगा इस केस में, ठीक है, फील्ड करंट लिख लेते हैं आई एफ वन, ठीक है, फर्स्ट केस है इसलिए फील्ड करंट क्या हो जाएगा, जो भी मेरा फर्स्ट केस का अप्लाइड वोल्टेज है वी वन डिवाइडेड बाय जो भी मेरा फील्ड का रेजिस्टेंस है, ठीक है, बिकॉज देख सकते हो ये वोल्टेज इसके पैरेलल में, तो फर्स्ट केस के लिए वी वन लिखेंगे। क्लियर, इतना फील्ड करंट निकल दिया हमने और वोल्टेज लिख लिया हमने फर्स्ट केस में कितना था हमारा।
अब देखो सेकंड केस में आप क्या कर रहे हो कि आपको जो टर्मिनल वोल्टेज था, यानी पहले वी वन था आपका टर्मिनल वोल्टेज, अब इसको आपने कर दिया आधा, आधा करने का मतलब वी वन बाई टू कर दिया आपने, ठीक है, वी वन बाई टू कर दिया। और इसने बोला जो फील्ड करंट था, ठीक है, यानी पहले आपका आई एफ वन था, इसको भी आपने कर दिया आधा, ठीक है, तो आधा मतलब ये आपका हो गया I F one by two. इतना क्लियर है आपका। अब देखो अगर इस केस में मैं के वी एल लगाता हूँ, ठीक है, जैसे मैंने फर्स्ट केस में के वी एल लगाया ना, कि वैसे अगर इस केस में भी अगर मैं देखो के वी एल लगाऊंगा तो मेरे को क्या मिलेगा, सिंपल देखो वी टू, ठीक है, applied voltage V two minus मेरा जो भी आर्मेचर करंट है आई ए टू, ठीक है, मल्टीप्लाइड विद मेरा जो भी आर्मेचर रेजिस्टेंस है, बिकॉज देखो आर्मेचर रेजिस्टेंस तो दोनों केस में आपका सेम ही रहेगा, ठीक है, माइनस आपका back E M F E B two, E B two equals to zero, ठीक है। लॉसेस इसने बोला नेग्लेक्ट, तो इस टर्म को आप नेग्लेक्ट कर दो तो ये आपका हो गया जीरो, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या मिला सिंपल कि V two is equals to E B two, ठीक है। एंड आपकी देखो वी टू की वैल्यू कितनी है, हमने टर्मिनल वोल्टेज को आधा किया, यानी कि ये आपकी जो वैल्यू है वी वन बाई टू, ये किसकी वैल्यू आपकी, ये आपकी है वी टू की वैल्यू, ठीक है, वी टू की। अब वी वन हमारा कितना है, हमने देखा वन पर यूनिट है, तो वी टू हमारा कितना हो गया वन बाई टू, यानी कि पॉइंट फाइव पर यूनिट, ये आपका आ गया point five per unit. Clear है इतना। एंड देखो अगर मैं इस केस में, ठीक है, सेकंड केस में अगर फील्ड करंट की वैल्यू लिखता हूँ तो फील्ड करंट कैसे लिखूंगा, आई एफ टू, क्या आई एफ टू क्या होगा, जो भी मेरा सेकंड केस में वोल्टेज है वी टू डिवाइडेड बाय जो भी मेरा फील्ड का रेजिस्टेंस है, फील्ड का रेजिस्टेंस दोनों केस में सेम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से मेरा जो आई एफ टू मेरे को मिला, I F two equals to V two की मेरी वैल्यू कितनी है वी वन बाई टू, तो यहाँ पे मैं रख देता हूँ वी वन बाई टू, ठीक है, ये आपका मेरा फील्ड रेजिस्टेंस हो गया। अब देखो ये जो वी वन बाई एफ है, ठीक है, वी वन बाई एफ, ये किसकी वैल्यू देखो आई एफ वन की वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ से मैं सिंपल ऐसे रख सकता हूँ कि मेरे को यहाँ से मिल गया I F two equals to I F one, ठीक है, I F one divided by two आपका, क्लियर है। तो यहाँ से मैं अगर रेशियो निकालता हूँ, देखो आई एफ टू यानी फील्ड करंट सेकंड केस में डिवाइडेड बाय आपका फील्ड करंट फर्स्ट केस में, ठीक है, ये आपका किसके इक्वल हो गया वन बाई टू यानी कि पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये रेशियो मेरे को कितने क्या मिला, पॉइंट फाइव मिला है। अब जो क्वेश्चन में मेंशन किया था नेग्लेक्टिंग सैचुरेशन, ठीक है, एक एक पॉइंट आपके क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट है वर्ड, ठीक है, वर्ड टू वर्ड। तो इसने बोला नेग्लेक्टिंग सैचुरेशन, तो देखो देखो अगर मैं सैचुरेशन को नेग्लेक्ट करता हूँ इसका मतलब क्या हुआ कि फ्लक्स मेरा अभी प्रोपोर्शनल है फील्ड करंट के, ठीक है, ये इसका मतलब होता है। बिकॉज देखो अगर आपका सैचुरेट हो जाता है तो फ्लक्स आपका कांस्टेंट हो जाता है, यानी फील्ड करंट के साथ आपका फ्लक्स अब इंक्रीज नहीं होता, बट सैचुरेशन नेग्लेक्ट कर दिया तो ये रिलेशन होगा, ठीक है। तो इस रिलेशन से मैं देखो यहाँ पे इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ phi two by phi one, ठीक है, यानी जो सेकंड केस था अपॉन में फर्स्ट केस का जो फ्लक्स था ये किसके इक्वल होगा, जो भी मेरा सेकंड केस में फील्ड करंट था अपॉन जो भी मेरा फर्स्ट केस में फील्ड करंट था, ठीक है। तो ये रेशियो मैंने ऑलरेडी निकाल दिया ना, ये रेशियो मेरा कितना आया पॉइंट फाइव, तो यहाँ से मेरी फाइव टू की वैल्यू कितनी आई पॉइंट फाइव फाइव वन, यहाँ तक ठीक है आपका।
अब देखो क्वेश्चन में मेंशन किया था कांस्टेंट पावर लोड, ठीक है, यानी जो आपका लोड है वो क्या है, कांस्टेंट पावर लोड है, तो पावर आपकी क्या है, कांस्टेंट, ठीक है, पावर आपकी हो गई कांस्टेंट, ठीक है। तो पावर कांस्टेंट बोलने का मतलब क्या होता है कि आपका जो पावर फर्स्ट केस में होगी, तो फर्स्ट केस में यानी E B one multiplied with आपका जो भी आर्मेचर करंट है फर्स्ट केस में, ठीक है, ये किसके इक्वल होगा, जो भी मेरा सेकंड केस में बैक ई एम एफ है मल्टीप्लाइड विथ जो भी मेरा सेकंड केस में आर्मेचर करंट है, यही तो पावर कांस्टेंट हुआ ना, ठीक है। तो ई बी वन मेरा कितना है, one per unit multiplied with armature current मेरा आई ए वन की वैल्यू कितनी है मेरी, देख लो, ठीक है। ये आपका फर्स्ट केस है, फर्स्ट केस में सारी वैल्यू कौन सी होगी, जो मेरे सिंपल जो अज्यूम कर रखी है मैंने, ठीक है। तो ये आपकी हो गई वन पर यूनिट, ये आपकी होगी वन पर यूनिट, ठीक है, यहाँ पे पर यूनिट लिखते हैं। तो ये आपका आ गया। देखो फिर ई बी टू मेरा कितना है, मैंने निकाला देखो पॉइंट फाइव पर यूनिट, ये आपका पॉइंट फाइव पर यूनिट, ठीक है, मल्टीप्लाइड विथ मेरे को आर्मेचर करंट नहीं पता, ठीक है, आई ए टू मेरे को नहीं पता, तो यहाँ से आई ए टू क्या नहीं हो जाएगा, देखो I A two equals to one into one divided by point five, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा टू पर यूनिट, यानी आर्मेचर करंट मेरा कितना हो गया, टू पर यूनिट हो गया। यानी पहले अगर मेरा one per unit armature current था, ठीक है, मैंने अज्यूम किया ना वन पर यूनिट, तो वन पर यूनिट से वो होके टू पर यूनिट हो चुका है, ठीक है। तो एक तो इसने आर्मेचर करंट में पूछा था क्या वेरिएशन होगा, तो एक तो आपका ये आंसर हो गया, क्लियर है। दूसरा इसने बोला स्पीड वाला, ठीक है, तो स्पीड में देखो कैसे निकालेंगे, सिंपली स्पीड के लिए देखो हमने रिलेशन ऑलरेडी पढ़ रखा है कि N is proportional to back E M F, ठीक है, अपॉन आपका फ्लक्स, ये रिलेशन रहता है। तो देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, देयरफॉर यहाँ से मैं सिंपल अगर ऐसे लिखता हूँ, देखो N two upon N one, ठीक है, N two upon N one equals to ये क्या जाएगा सिंपल देखो E B two, E B two upon E B two, ठीक है ना, E B two upon E B one, ठीक है, देन मल्टीप्लाइड विथ आपका ये आ जाएगा flux phi one upon phi two, ये रिलेशन रहेगा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को सिंपल क्या निकालना है, सेकंड केस में जो स्पीड होगी वो निकालनी है, बिकॉज फर्स्ट केस की स्पीड मेरे को पता है मैं वन पर यूनिट अज्यूम करके चल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को निकालना है N two, N two equals to, ठीक है, देखो सारी वैल्यू मैं पुट कर रहा हूँ, ठीक है, देखना ध्यान से। ई बी टू मेरा कितना पॉइंट फाइव, तो ये आपका आ गया पॉइंट फाइव, ठीक है, डिवाइडेड बाय ई बी वन मेरा कितना है वन पर यूनिट, तो ये आपका वन आ गया, मल्टीप्लाइड विथ यहाँ पे देखो क्या है five one by five two, ठीक है। तो यहाँ से देखो मेरे को five two by five one तो पता है पॉइंट फाइव है, ठीक है, तो five one by five two कितना हो जाएगा मेरा टू हो जाएगा सिंपली, ठीक है, तो ये आपका हो गया टू, ज़्यादा क्लियर है, multiplied with N one, N one मेरा कितना है वन पर यूनिट, स्टार्टिंग में मैंने सारी चीज़ वन पर यूनिट एज्यूम की थी बिकॉज ये सारा डेटा पर यूनिट में दे रखा है, ठीक है ना, वन पर यूनिट हो गया। तो यहाँ से देखो मेरे को जो वैल्यू मिली एन टू की, ठीक है, इक्वल्स टू जो एन टू की मेरी जो वैल्यू आएगी यहाँ से तो आप देख सकते हो, देखो कितनी आ जाएगी वन पर यूनिट, ठीक है, बिकॉज पॉइंट को आप जब रिमूव करोगे तो नीचे टेन आएगा और टू से फिर टेन को कट करोगे तो फाइव और फाइव से फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा, तो स्पीड तो मेरी कितनी आई वन पर यूनिट, यानी पहले भी वन पर यूनिट मैंने एज्यूम की थी और अभी भी मेरे को वन पर यूनिट भी मिल रही है, यानी कि जब आप टर्मिनल वोल्टेज को और फील्ड करंट को आधा करते हो तो स्पीड में आपका कुछ भी चेंज नहीं हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, बट आर्मेचर करंट आपका डबल हो रहा है। तो सिंपल क्या बोलेंगे, the The speed remains one per unit, ठीक है, यानी स्पीड तो आपकी वन पर यूनिट ही रहेगी, बट आर्मेचर करंट आपका क्या हो जाएगा, टू पर यूनिट हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। क्लियर है चीज़ ये? तो आज के लिए बस इतना ही करेंगे, बाकी क्वेश्चन हम अगली वीडियो में करेंगे। Thank you very much.